प्रेज लॉर्ड प्रभु के नाम की तारीफ हो इस प्यारे वक्त के लिए जो खुदावंद ने हम सबको फिर से फजल दिया कि हम खुदावंद के भवन में आ सकें, खुदावंद के साथ बैठ सकें और वचनों को जो खुदावंद ने आज के लिए रखा है उनको हम देख सकें। प्रभु के नाम की तारीफ हो। आइए अपने सरों को हम प्रार्थना में झुकाएँगे। जीवन के बानी जिंदा उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह, आपके बड़े शुक्रगुजार हैं इस प्यारे वक्त के लिए जो आपने हमें दिया प्रभु कि हम आपके चरणों में आ सकें खुदावंद, इस प्यारे शाम के लिए खुदावंद। और ये शाम का वक्त था खुदावंद यीशु मसीह, जब आप अपने बच्चों के साथ दिन के ठंडे समय आके बैठ के बात करते थे प्रभु। मेरी प्रार्थना आज शाम को फिर से आप आए खुदावंद, हमसे हम कलाम हो, हमसे बातचीत करें। ओ खुदावंद, आपने हमारे पास रखो, हेल्थ दी, चंगाई दी प्रभु, आपका नाम मुबारक हो प्रभु यीशु मसीह। मेरी प्रार्थना है खुदावंद अधिकाई से अपने वचन के लिए इस्तेमाल करें प्रभु। खुदावंद प्रार्थना करता हूं और भी जो हमारे बीच में बीमार लोग हैं प्रभु, आप सबको चंगाई दें प्रभु यीशु मसीह। खास तौर से प्रार्थना करता हूं अपने अजीज बहन सिस्टर वायला के लिए प्रभु, आपने उनको चंगाई दी है और मेरी प्रार्थना है प्रभु यीशु मसीह आप संपूर्ण चंगाई दें प्रभु, और जो भी खुदावंद बीमारी का थोड़ा बहुत भी तत्व रह गया प्रभु वो चला जाए प्रभु। क्योंकि खुदावंद मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आपको खुदावंद you are happy in our in our prosperity, in our health Lord. आपकी खुशनुदी इस बात में कि हम स्वस्थ रहें प्रभु। आपके नाम की तारीफ हो प्रभु यीशु मसीह। और आपके कोड़े खाने से खुदावंद हम चंगे हो चुके हैं प्रभु। मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूं, इसलिए आज हम आनंदित और मगन हैं और हम आपके भवन में आए आपका धन्यवाद करने के लिए प्रभु, इस मीटिंग को रिकॉर्ड करने के लिए। जितने भाई बहन प्रभु इंटरनेट के माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं प्रभु, सबके सब इससे लाभान्वित हो सकें प्रभु। ओ खुदावंद हमें उत्तेजना में लेके आ जाए खुदावंद। ओ खुदावंद हम रैप्चर के लिए तैयार हो सके प्रभु। आपके नाम की तारीफ हो, आपका धन्यवाद हो, आदर महिमा धन्यवाद आपको देते हुए इस प्रार्थना विनती को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। हालेलुया। अगर आप लोग खुश अपने हाथ को उठा के खुदा का धन्यवाद कर सकते हैं। आमीन। खुदा ने फिर से यह मौका दिया कि हम इस मीटिंग को रिकॉर्ड कर सकें ताकि ये आप तक पहुंच सके। आमीन। आइए गीत गाएंगे, गीत का नंबर 141, What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Amen. Hallelujah. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know.
Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but blood of Jesus. For my cleansing, this I see, nothing but the blood of Jesus. For my pardon, this my plea, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but blood of Jesus. Nothing can for sin atone, nothing but the blood of Jesus. Not of good that I have done, nothing but the blood. Hallelujah. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Now by this I'll overcome, nothing but the blood of Jesus. Now by this I'll reach my home, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus.
Glory, glory, thus I sing, nothing but the blood of Jesus. All my praise for this I bring, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Nothing but the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Amen. Hallelujah. यशायाह वो कहता है, आओ वाद विवाद करें, कॉन्फ्रेंस करें, और अगर तुम्हारे गुनाह अरगवानी रंग के क्यों ना हो, हिम के नाई श्वेत कर दिए जाएँगे। कितना मुबारक खुदावंद हमारे हैं, उन्होंने इस लहू को, इस ब्लीडिंग वर्ड को मुहैया किया है ताकि हम श्वेत हो सके, हम साफ शफाफ हो सके। आमीन। इसी में मेरा माफी छिपी है। प्रभु के नाम की तारीफ हो। इसलिए वो अंत में कहता है, glory glory thus I sing, nothing but the blood of Jesus. केवल कुछ नहीं, एक ही चीज है और वो है बहाया गया लहू प्रभु का। आमीन। संसार ने तो उसको नकार दिया, लेकिन आज एक दुल्हन है जिसने उसको कबूल किया है, उस लहू को कबूल किया है। आमीन। और वो छुटकारे की योजना आपके और मेरे लिए, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, प्रभु के नाम की तारीफ हो। आइए हम लोग सब अपनी जगह पे खड़े हो जाएँगे इस कोरस को गाने के लिए, ओनली बिलीव। और जबकि हम इस कोरस को गाएँगे, मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने अजीज पास्टर भाई आशीष से और भाई इंटरप्रिटेशन के लिए भाई जोशुआ से कि सामने आ जाए। Only believe. Only believe. And all things are possible. Only believe. My Lord, I believe. Yes, my Lord. My Lord, I believe that all things are possible. My Lord, I believe. We all believe. My Jesus is here. As Aziz Pastor by Ashish. My Jesus is here. And all things
Possible. My Jesus is here. My Jesus is here. My Jesus is here.
My Jesus is here, and all things are possible.
Things are
My Jesus is here. We thank you, Abba Heavenly Father,
हे अब्बा स्वर्गीय पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं
for this precious evening which you have given to us
इस बेशकीमती संध्या के लिए जो आपने हमें बख्शी है आज,
to once again come into thy house
कि एक बार फिर से आपके भवन में उपस्थित हों
and worship you, Lord.
और आपकी उपासना करें खुदावंद।
Truly, Lord, it's only your grace which gives us this time and opportunity.
ये बात पक्की है खुदावंद, सच्ची है कि ये आपका अनुग्रह ही है जो हमें ये समा, समय और मौका देता है।
Millions are in the hospitals, millions are dying,
दसियों लाख खुदावंद मर रहे हैं, दसियों लाख अस्पतालों में हैं,
and many have not been able to see this day.
और बहुतेरे इस दिन को देख नहीं पाए।
But Lord, I thank you.
पर खुदावंद मैं आपका धन्यवाद देता हूं।
You had said, when I see that blood,
आपने कहा है, आमीन, जब मैं उस लहू को देखूंगा तो मैं तुम पे लांग जाऊंगा।
I will pass over you. And I really thank God, Lord,
और मैं वास्तविकता में खुदावंद आपका धन्यवाद देता हूं
for thy precious sacrifice.
उस आपकी बेशकीमती कुर्बानी के लिए खुदावंद।
And under your blood we come, Lord Jesus,
और आपके लहू के नीचे हम आते हैं प्रभु यीशु,
knowing that this is your perfect will that we be healed.
कि ये जानते हुए कि ये आपकी सिद्ध इच्छा है कि हम चंगे हों।
I bring before thy throne our precious sister, Viola Titus, Lord.
आपके सिंहासन के सामने खुदावंद हमारी बेशकीमती बहन वायला टाइटस को आपके सामने लाता हूं,
whom the doctor suspected of having COVID pneumonia,
जिनके लिए खुदावंद डॉक्टर ने सस्पेक्ट किया है कि कोविड निमोनिया हो सकता है,
but she is getting better day by day.
पर दिन प्रतिदिन वो तो बेहतर होती जा रही हैं। आमीन।
I pray, Lord, may your perfect healing touch her body.
मैं प्रार्थना करता हूं आकाश आपका सिद्ध खुदावंद चंगाई उनको, उनके देह को छू ले।
We bring her under your blood, Lord,
आपके लहू के नीचे हम लेके आते हैं उन्हें खुदावंद।
and may she be perfectly healed.
काश वो सिद्धता पूर्वक खुदावंद चंगाई प्राप्त करें।
Then I, Lord, pray for other sick people,
फिर मैं प्रार्थना करता हूं और अन्य बीमार लोगों के लिए खुदावंद,
even our precious brother Freddie Thomas,
यहां तक कि खुदावंद हमारे बेशकीमती भाई फ्रेडी थॉमस के लिए भी,
Brother Lazarus, who is admitted, Lord, and was undergoing dialysis,
भाई, भाई लाजरस खुदावंद जो अस्पताल में भर्ती हुए और उनका डायलिसिस किया गया
and he was also taken as COVID positive.
और उन्हें भी कोविड पॉजिटिव के रूप में लिया गया खुदावंद, पर खुदावंद आप करुणामयी रहे हैं।
But Lord, you have been gracious. Please give my precious brother perfect healing.
कृपया करके खुदावंद मेरे बेशकीमती भाई को संपूर्ण चंगाई दें।
I thank you that you healed me
मैं आपका धन्यवाद देता हूं कि आपने मुझे चंगाई दी है और आपने मुझे छुआ है खुदावंद,
and you touched me, Lord, and given me strength to come to the house today.
और मुझे बल बख्शा है कि मैं आपके घर में आने पाऊं।
Many of my team members who had fallen sick in the previous days,
और मेरे जो टीम के लोग हैं बहुत तेरे खुदावंद जो पिछले दिनों में बीमार हुए
or their families were ill, Lord, and went through this phase of sickness and fever.
और या तो उनके परिवारों में से खुदावंद वो लोग प-, बीमार हुए खुदावंद और इस बीमारी के दौर में से गुजरे,
But I thank God that your grace brought them out.
पर मैं आपका खुदावंद धन्यवाद देता हूं कि आपके अनुग्रह ने उन्हें बाहर निकाल लिया। आमीन।
So we lift our hands and we thank you, Lord.
तो हम अपने हाथों को उठा के आपको धन्यवाद कहते हैं।
It's you, Lord, who has finished the battle for us.
आमीन। ये केवल आप ही हैं जिसने युद्ध को पूरा किया है हमारे लिए।
And Lord Jesus, we revel in your grace.
और खुदावंद हम आपके अनुग्रह में आनंदित होते हैं।
Even, Lord, when we are hearing those messages preached many years back,
आमीन। यहां तक कि खुदावंद जो संदेश बहुत साल पहले प्रचार किए गए खुदावंद जब हम उन्हें सुनते हैं,
today, today we know they were just prophecies,
yes Lord, आज हम जानते हैं खुदावंद वे केवल भविष्यवाणियां थी, yes Lord,
which was forewarning many of us
जो कि पूर्व चेतावनी दे रही थी हम में से कईयों को।
how, Lord, it was being said in 2007 in a meeting at a random. I know Brother John must have not thought in picking up that message just for the sake of making people listen to that point when it was being said about tsunamis, Lord. And that was the day, Lord.
कैसे खुदावंद, ओ खुदावंद कैसे ये हुआ कि मैं जानता हूं कि भाई जॉन ने वो जो मीटिंग है यूं ही नहीं उठाई होगी, हम ऐसे करके नहीं उठाई होगी खुदावंद, ये सोच के कि उसमें ये आएगा कि कैसे वहां पर पहले से बताया जा रहा था खुदावंद सुनामी के विषय में।
And how, Lord, that very day, around that time, that volcano burst and a tsunami broke in the Pacific.
और कैसे खुदाबंद उस ठीक समय के इर्द गिर्द खुदावंद वो ज्वालामुखी फटा और वो प्रशांत महासागर में एक सुनामी आ गया।
And Lord Jesus, it's just a small sign
और, और प्रभु यीशु, ये एक छोटा केवल एक चिन्ह है,
of a big one coming, Lord.
एक बड़े का संकेत है कि बड़ा आने वाला है।
And we know soon this bride would be delivered out of this earth.
और हम ये जानते हैं जल्दी ही ये दुल्हन यहां से छुड़ा ली जाएगी इस पृथ्वी पे से।
So I pray, Lord, give us preparation for that.
तो खुदा मैं प्रार्थना करता हूं हमें कृपया करके तैयारी दीजिए उसके लिए।
And Lord, while we are here today in this youth meeting,
और खुदावंद जबकि हम यहां पर हैं इस यूथ की सभा में आज, अपने वचन को हमारे लिए खोलिए।
open thy word for us. Yes, Lord, we thank you for healing our sister Priscilla Peters.
खुदावंद हाँ, हम आपका धन्यवाद देते हैं कि आपने हमारी बहन प्रिसिल्ला पीटर को चंगाई दी है।
And Lord, many more, Lord, who fell sick, yes.
आमीन। बहुतेरे खुदावंद जो बीमार हुए उनको चंगाई दी।
May your name be praised.
काश आपका नाम जलाल पाए।
You even sent healing in my family.
खुदावंद यहां तक कि आपने चंगाई मेरे परिवार में भी भेजी। Yes Lord, हम खुदावंद वास्तविकता में आपका धन्यवाद देते हैं इसके लिए।
Oh Lord, we really thank you for it. But Lord, I really thank you. You gave us a privilege
पर मैं खुदावंद आपका वास्तविकता में इसके लिए धन्यवाद देता हूं कि आपने हमें यह सौभाग्य दिया
not to glorify demons,
कि ये नहीं कि हम दुष्टात्माओं की बड़ाई करें।
but you gave us an opportunity to glorify your saving power,
आमीन। पर आपने हमें एक मौका दिया कि हम आपकी बचा लेने वाली सामर्थ की तारीफ करें,
your power of redemption.
आपके छुड़ा देने वाली खुदावंद सामर्थ की तारीफ करें।
So blessed be your holy name.
तो आपका नाम पवित्र नाम मुबारक हो।
Deal with us from thy word, Lord.
अपने वचन से हमसे बातचीत करें।
In the name of Jesus Christ, we ask this prayer.
प्रभु यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन।
Amen. God bless you. I don't know, but this could be the first Tuesday meeting of this year. Eh?
खुदावंद आपको आशीष दे, बट मैं नहीं जानता, हाँ ये पहली मंगलवार की सभा है इस दिन की, इस साल की।
Yes, but anyhow, we have begun it.
कोई बात नहीं, हमने उसको चालू किया है। आमीन।
And we'd like to turn in our Bibles to the book of Hebrews.
और हम अपनी बाइबल में खोलना चाहेंगे इब्रानियों की पुस्तक को,
And we'll read chapter 7.
और हम उसका सातवां अध्याय पढ़ेंगे। आमीन।
And we'll just read verse 1, 2, and 3.
हम केवल उसकी पहली, दूसरी और तीसरी आयत पढ़ेंगे, केवल एक संदर्भ लेने के लिए।
This is just to take a context. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him To whom also Abraham gave a tenth part of all, first being by interpretation king of righteousness, and after that also king of Salem, which is king of peace. Without father, without mother, without descent, having neither beginning of days nor end of life, but made like unto the Son of God, abideth a priest continually.
आमीन।
Let's pray.
आइए प्रार्थना करें।
Lord Jesus, may you add blessings to the reading of thy word.
प्रभु यीशु अपने वचन के पढ़े जाने पे आप आशीष उंडेलें।
We submit ourselves into your hands of grace.
आपके अनुग्रहकारी हाथों में अपने आप को सुपुर्द करते हैं।
Please break the bread of life for us.
कृपया करके उस जीवन की रोटी को हमारे लिए तोड़िए खुदावंद।
In the name of Jesus Christ, we ask this prayer.
प्रभु यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना मांगते हैं, आमीन।
Amen. Please sit down. God bless you.
कृपया करके बैठ जाइए। गॉड ब्लेस you. खुदावंद आपको आशीष दे। आमीन।
So I greet you in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ.
आमीन। तो मैं आपको हमारे बेशकीमती प्रभु यीशु मसीह के नाम में खुशामदीद कहता हूं
And we really thank God for this day which He has given to us to come in His presence.
और हम खुदा का वास्तविकता में धन्यवाद देते हैं इस दिन के लिए जो उन्होंने हमें बख्शा है कि हम उनकी मौजूदगी में आ पाएं।
As our, my brother was singing this song on the nothing but the blood of Jesus. Nay?
जैसे हमारे भाई गा रहे थे गीत को कि कुछ नहीं केवल प्रभु यीशु मसीह का लहू ही।
I'd like to say something on that line.
मैं उसी, उसी बात पे कुछ कहना चाहूंगा।
Just two or three days back, the Lord, early in the morning, it was around 4 or 4.30, I got up. And uh, then I said, why not get down and pray? And when I was praying, God blessed me with certain thoughts. And I spoke it in my family. Maybe I speak it out a little one to you also.
और दो तीन दिन हुए उससे पहले, दो तीन दिन पहले लगभग चार साढ़े चार बज रहे होंगे और मेरी आंख खुली और मैं खुदा के सामने गया और खुदावंद ने मुझे आशीषित किया कुछ विचारों के साथ और मैं सोचता हूँ मैंने उनको अपने परिवार में भी रखा और मैं चाहूँगा कि आपके सामने भी कुछ रखूं।
Yeah. Yeah, one thing is there, I found that Brother Branham said, you know, that early morning, 4 o'clock or 3 o'clock prayer is that time when usually many demons are resting.
और आप जानते हैं कि भाई ब्रैनम ने बताया कि अक्सर वो सुबह का तीन चार बजे का समय जो है वो, वो होता है जब दुष्ट आत्माएं विश्राम कर रही होती हैं,
Because by 10 o'clock in the morning, they'll be coming on the roads.
क्योंकि सुबह दस बजे तक के वो जब सुबह हो जाएगी तो वो सड़कों पे वापस आ जाएंगी।
Yeah, she said, while it's all quiet, he said, you find that you really find God at that time.
तो जबकि वास्तविकता में एक खामोशी होती है, सब कुछ क्षम होता है, तो आप पाते हैं कि खुदावंद को आप आसानी से उस समय पा पाते हैं।
Yeah, so many, so many times I've also seen that.
तो अक्सर मैंने इस चीज को देखा है।
So I had certain thoughts in my mind.
कुछ मेरे विचार थे दिमाग में
And then As I was meditating,
जैसे जैसे मैं मनन कर रहा था,
this scene came back to my mind, which I saw in this movie, Ben-Hur.
ये दृश्य जो मैंने इस मूवी बैनर बैनर में देखा था, वो मेरी आँखों के सामने आया।
I know it's just a movie,
मैं जानता हूँ कि ये केवल एक मूवी ही है, फ़िल्म है,
but then the facts, one thing is a fact which they portrayed regarding the blood of the Lamb.
पर एक बात तो है जो कि सत्य है, जो उन्होंने उस मूवी के माध्यम से दर्शाया, वो था मेमने का लहू।
And I remember how in that last scene I was just thinking on that,
और जो आखिरी उसका जो सीन है, मैं उसके विषय में सोच रहा था, कैसे
how Ben-Hur's family had broken.
कैसे बैनर का परिवार टूट चुका था।
Messala, that was the name of that Roman man who broke his family.
और मसाला उस आदमी का नाम था जो कि रोमी आदमी था, जिसने उसके परिवार को तोड़ दिया था, अलग कर दिया था।
And I was, I was comparing Messala with Satan in my mind,
और मैं अपने दिमाग में मसाला को शैतान के रूप में देख रहा था,
which has broken many families.
जिसने बहुत तेरे परिवारों को तोड़ा है।
And so Ben-Hur was sent on the galleys for rowing.
और फिर बैनर को उस समुंदर में भेजा गया नाव में कि उसमें वो चप्पू चलाए।
And here his mother and his uh, sister were thrown in the dungeons.
और यहाँ पर उसकी बहन और उसकी माँ उस गुफा में फेंक दी गई थी।
And finally, they had turned out to be lepers.
और आखिरकार उन्हें उस जो तहखाने में कैद होती थी उसमें रहने के द्वारा कोड़ी हो गए थे वो लोग।
Ben-Hur didn't know about it,
banner को इसके बारे में कुछ नहीं मालूम था,
but somehow he got his freedom back
पर किसी रीति से उसे उसकी आजादी मिल गई
and got some Roman citizenship.
और उसे रोमन की, रोमी होने की नागरिकता भी मिल गई।
So he sort of used that power to come back and force Messala to find his uh, mother and his sister.
तो उसने किसी तरीके से उस सामर्थ का, उस अधिकारों का इस्तेमाल किया और उसने दबाव डाला मसाला पे कि वो उसकी माँ और उसकी बहन को किस तरीके से ढूंढे।
And when they were found, they were found to be lepers.
और जब वो मिले तो वो कोड़ी मिले, कोड़ी स्थिति में मिले।
Anyhow, he didn't tell Benhur about it.
हाँ खैर उसने बैनर को इसके विषय में नहीं बताया।
Then next was a chariot race.
फिर अगली जो थी वो वो चैरियट की रथों की दौड़ थी, घोड़ों की दौड़ थी।
And how in that race Benhur won.
और कैसे उस दौड़ में जो बैनर था वो जीत गया।
And Messala was, didn't he, he didn't just lose, he was at the point of death.
और मसाला ये नहीं कि वो यहाँ तक कि केवल कि वो बस हारा ही, परंतु वो मृत्यु शैया पे आ गया।
That's right, he was defeated.
ये बात ठीक है, वो हार गया था।
And at that time, I still remember how after winning that race, when Ben-Hur came and said,
और मुझे अभी भी याद आता है कि खास उस समय पे जब बैनर ने उस उस रेस को, उस दौड़ को जीत लिया, तब बैनर ने यह कहा,
Rather, Masala called for him, in fact.
बल्कि मैं कहूँगा मसाला ने उसको बुलवाया उस समय।
He said, I want to tell you something, man.
उसने कहा कि मैं तुझे एक चीज बताना चाहता हूं दोस्त,
You asked for your mother and your sister.
तूने अपनी मां और बेटी के बारे में पूछा है, सॉरी मां और अपनी बहन के बारे में पूछा है,
Sister. Let me tell you where you can find them.
मैं तुझे बताऊंगा कि देख यहां पर तू उन्हें पाप ढूंढ लेगा।
And he had a very wicked smile.
और उसकी बहुत ही दुष्ट हंसी थी उस पे।
He said, Where? Tell me where.
उसने बोला कहां, बता कहां पर?
He said, You'll find them in the valley of lepers.
उसने कहा तुझे वो कोड़ियों की वादी में मिलेंगे।
Judah Benner just moved, uh, turned his face.
ये जूडा बैनर जो था उसने अपने चेहरों को मोड़ लिया
And then Masala laughed and said,
और फिर मसाला ने हंस के बोला, तू जानता है क्या,
You know what? The race is not yet over.
दौड़ अभी समाप्त नहीं हुई है,
It still goes on, Benner.
बैनर चल रही है ये अभी भी।
And I could hear that same voice in many of our families, devil shouting and saying, The race is not over.
तो मैं ये सुन पा रहा था कि कैसे शैतान चिल्ला रहा है बहुत तेरे परिवारों में और कह रहा है शैतान चिल्ला के कि लड़ाई और ये जो दौड़ है ये अभी भी खत्म नहीं हुई है,
Though he has been defeated by the champion Christ,
जबकि वो हरा दिया गया है उस चैंपियन के द्वारा, योद्धा के द्वारा, मसीह के द्वारा, तो अभी वो चिल्लाता है अभी पूरी नहीं हुई है।
yet he cries, It's not yet over. That's how he was shouting.
इसी तरीके से वो चिल्ला रहा था।
That's how he shouts sometimes, even in our homes.
इसी तरीके से वो यहां तक कि कभी कभार हमारे घरों में भी चिल्लाता है,
I still got your child in my hand.
ओ अभी भी मेरे बच्चे, मेरा तेरा बच्चा मेरे हाथ में है, तेरी बेटी मेरे हाथ में है,
Your daughter is in my hand. Your wife is still in my hand.
तेरी पत्नी मेरे हाथ में है, इस वक्त
I've still got something.
मेरे हाथ में अभी भी कुछ लगा हुआ है।
The race is not yet over, man.
ओ हे आदमी सोच, ये जो दौड़ है अभी भी पूरी नहीं हुई है,
You don't need to be so happy.
ज्यादा खुश मत हो, दौड़ खत्म नहीं हुई है।
But then I found somebody told Benha,
पर तब मैंने ये पाया, किसी ने बैनर से कहा
find that healer.
उस जो चंगाई देने वाला है उसको खोज।
And that's where that scene broke.
और ये वो समय था जहां वो दृश्य निकला आके, आके
When he and that girl Esther is taking their mother and his sister to that healer that is Christ, that was the day he was going to be crucified.
कि कैसे जब वो जो स्त्री है वो उसके उसकी बहन को और उसकी माँ को लेके जा रही है उस मसीह के पास जो कि वो चंगाई देने वाला है। पर इत्तेफाक की बात यह है कि उस दिन खास यीशु मसीह को क्रूस पे चढ़ाया जा रहा था।
So he, he, uh, people said, You are a little late.
तो लोगों ने कहा, तुम्हें थोड़ा देरी हो गई है।
And then I started remembering that scene.
तब मैं उस दृश्य को याद करने लगा।
Benner came to that cross
banner उस क्रूस पे आया
and he witnessed the death of the Messiah.
और उसने मसीह की उस मृत्यु को देखा।
Let me tell you, my brother, my sister,
मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरे भाई, मेरी बहन,
you always need to come back to that cross.
आमीन, आमीन। आपको हर बारी जरूरत है कि आप वापस उस क्रूस पे आए।
You will find that your life will change from that day.
आप ये पाएँगे कि आपका दिन, आपका जीवन बदल जाएगा उस दिन से।
That's a fact.
ये बात सत्य है।
And so Benner sat there before the cross,
और बैनर वहाँ बैठा हुआ है क्रूस के आगे,
but Esther and his mother and his sister, they went into a cave nearby somewhere.
परंतु
That girl Esther, her name was Esther, yes.
Esther, yes Okay, Esther जो लड़की है और वो उसकी माँ है और जो उसकी बहन है बैनर की, वो किसी गुफा में कहीं छिपने के लिए चले गए, बैठने के लिए।
And how in the last scene,
और कैसे वो आखिरी सीन में
when that Savior had died,
जब वो जो छुड़ाने वाला है उद्धारकर्ता मरा,
at 3 p.m., brother,
उस तीन बजे दोपहरी में
how she said, there's a strange darkness covering the land.
कैसे उसने कहा, बड़ी अजीब अंधियारा है जो कि इस भूमि पे आ रहा है,
And suddenly strong wind started blowing.
और अचानक से बड़ी प्रचंड वायु बहने लगी।
You know, the Savior had died and the earth was giving way to him to go to the lower parts of the earth.
आप जानते हैं कि वो उद्धारकर्ता मरा था और पृथ्वी जगह निकाल रही थी, दे रही थी कि वो जो उद्धार करता है वो पृथ्वी के निचले भागों में उतर पाए।
Good Friday was going to turn the tide.
वो गुड फ्राइडे का दिन आप पासा पलटने वाला था
And after 3 p.m., it was.
और तीन बजे दोपहर के बाद ऐसा ही हुआ।
It was a totally different scene now.
अब दृश्य पलट चुका था।
The veil of the temple was rent apart.
Hallelujah. जो मंदिर का पर्दा था वो फट चुका था।
Earthquake was moving and shaking the earth.
जो भूचाल है वो पूरी पृथ्वी को कंपा रहे थे और हिला रहे थे।
And here, this mother and this daughter who were lepers are in that cave.
और यहाँ पर ये माँ और ये उसकी बेटी जो कि उस गुफा में थे, वो अभी भी कोढ़ी की स्थिति में थे।
All this was coming to me that morning.
ये सब कुछ मेरे सामने आ रहा था उस सुबह।
And then it came
और फिर ये समय आया
that it started raining.
कि बारिश होने लगी। आमीन।
And they didn't realize.
और उन्होंने ये नहीं पहचाना
And suddenly they looked at each other.
और अचानक से उन्होंने अपनी ओर देखा। Hallelujah.
The leprosy was gone.
वो कोढ़ चला गया था।
And then they looked down.
और फिर उन्होंने नीचे देखा,
It was red water.
ये पानी लाल था जो आ रहा था।
What had happened?
क्या हुआ था?
The blood of the Savior had mingled in that water and had flown to that place.
आमीन। वो छुड़ाने वाले का, उद्धारकर्ता का लहू उस पानी में मिल गया था और उनके स्थान तक पहुंच गया था।
And when that blood touched them,
और जैसे ही उस लहू ने उनका स्पर्श किया,
then the race was over.
तब वो दौड़ खत्म हो गई।
Now Satan's mouth was shut forever.
अब शैतान का मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया गया।
What your human achievements can't achieve.
जो कुछ आपकी इंसानी ताकतें प्राप्त नहीं कर सकती,
That's why you needed a savior.
इसलिए आपको एक उद्धारकर्ता की जरूरत थी, आपको एक छुड़ाने वाले की जरूरत थी,
You needed a redeemer to redeem you and me, my brother, my sister.
ताकि आपको और मुझे मेरे भाई मेरी बहन छुड़ा ले।
Somebody to take your file in heaven.
कोई हो जो आपकी फाइल को स्वर्ग में ले जा पाए,
Somebody to stand before the supreme judge and clear you and I.
कोई हो खड़ा जो कि सर्वोच्च न्यायाधीश के सामने आपके जो मामला था, आपका जो केस था, उसे खारिज करे,
And somebody to finish you on my battle.
और कोई हो जो आपके युद्ध को और मेरे युद्ध को पूरा करे।
Oh, I was, I was in tears in the, on my bed.
ओ, मैं अपने बिस्तर पे आंसुओं में था
And I was so thankful.
और मैं इतना धन्यवादित था।
How, when you come to the cross,
कैसे जब हम क्रूस पे आते हैं,
your bad fates, your jinxes vanish.
आपके बुरे अजाब और आपके बुरे बुरे जो, अम, बदनसीबियां हैं वो सब खत्म हो जाती हैं, मनुष्यत खत्म हो जाती है,
वो मनहूसियतें खत्म हो जाती हैं। It all finishes at the cross.
ये सब कुछ क्रूस पे खत्म हो जाता है।
And that's why I would like to tell you, my church,
और इसलिए मैं कहना चाहूंगा मेरी कलीसिया आपको
come to that cross every day.
हर रोज उस क्रूस के पास आए।
No matter sunshine or a cloudy day.
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता धूप हो या एक बदली का दिन हो।
It was a very dark hour when she received her healing.
ये बहुत ही अंधकार में घड़ी थी जब उसने अपनी चंगाई को प्राप्त किया।
And even a tree broke in front of their house, uh, that cave, sorry.
और यहां तक कि उन, उस गुफा के आगे जहां वो छुपे हुए थे, वो मां और बेटी, उसके सामने एक पेड़ गिर गया।
But it only made a way for the rain to pour in.
पर उसने तो केवल एक रास्ता बनाया वास्तविकता में कि वो बारिश अंदर आ पाए।
That's right. And finally, they were healed.
और आखिरकार ये बात ठीक है, वो चंगे हो गए।
And let me tell you, one of these days,
और मैं आपको बताना चाहूंगा, इन्हीं किन्हीं दिनों में एक दिन
your and my final battles will also be over.
आपकी और मेरी अंतिम लड़ाई भी पूरी हो जाएंगी।
This Lucifer who keeps on croaking now and then, the race is not yet over. The race is not yet over. Let me tell you, my brother, one of these days, it will be over.
आमीन। ये लूसीफर जो मेंढक की तरह टटराता है, बोलता है कि ये लड़ाई अभी भी, दौड़ कभी पूरी नहीं हुई है, दौड़ पूरी नहीं हो रही है, अभी भी बाकी है।
वो एक दिन आने वाला है जब सब कुछ खत्म हो जाएगा।
And the Bible says
जब ये जबकि बाइबल कहती है,
that great dragon was cast down,
वो लाल बड़ा अजगर गिरा दिया गया,
the accuser of our brethren.
हमारे भाइयों पे धोमत लगाने वाला।
And they won by the blood of the Lamb
hallelujah. और वो मेमने के लहू के माध्यम से काबिज हो पाए
and by the word of their testimony.
और उनकी गवाही के वचन के द्वारा।
Yes, brother, that's what's holding you and I in this hour.
ये बात बिल्कुल सही है मेरे भाई, यही है जो आपको थामे हुए है इस घड़ी में।
मैं हिंदी में बोलूंगा ये वाला पॉइंट, क्योंकि ये मैं अलग मैसेज में लूंगा आप कहीं।
Amen.
बड़ा एक नॉर्मल सा वाक्य आपको लगेगा जो मैं आपके सामने बोल रहा हूं, लेकिन इसका मुकाशफा इस गुजरे हफ्ते में जो खुदा ने खोला, भाई रे भाई, वो मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन कभी मौका आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। वाक्य ये है, अगर आपके पास पवित्र आत्मा का बपतिस्मा है तो कायदा अब यह कहता है तुम मर नहीं सकते जब तक वो खुदा तुम्हें मरने ना दे। कोई बीमारी, कोई एक्सीडेंट, कोई चीज आपकी जान ले नहीं सकती
Yes. Amen. Amen.
जब तक कि खुदा ही ना चाहे कि आप मरो।
Amen.
खुदा ने चाहा कि भाई विलियम ब्रैनम मरे, वरना विलियम ब्रैनम मरता नहीं।
Yes, yes.
क्या बोल रहे हैं ब्रदर आप? मैं इसके पीछे एक बहुत बड़े लंबी बैकग्राउंड और लाइन को लेके चल रहा हूं, जो मैं खुदा ने चाहा किसी दिन अब आपको दिखाऊंगा।
Amen.
समझ में आ रही है आपके? वो एक बिल्कुल फर्क चीज है। लेकिन नो डिजीज
कोई भी बीमारी,
has a right to stay in you, because a prophet said, and who is this Melchizedek? Now you have a redeemed body.
Amen. कोई भी बीमारी, कोई भी रोग, उसके पास कोई अधिकार नहीं है कि वो आपके शरीर में बनी रहे, क्योंकि एक नबी ने ये मलकीसेदेक कौन है वाले संदेश में कहा है कि अब तुम्हारे पास एक छुटकारा प्राप्त देह है।
You're not living in natural bodies.
आप प्राकृतिक देहों में नहीं रह रहे।
Yeah, it is natural body.
हां, ये प्राकृतिक देह है,
But it is redeemed natural body.
परंतु ये छुटकारा प्राप्त प्राकृतिक देह है।
Redeemed natural bodies cannot die until he says yes.
आमीन। छुटकारा प्राप्त प्राकृतिक देह मर नहीं सकती जब तक कि वो हामी ना भरें।
That's right.
ये बात ठीक है।
No, no, it cannot.
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आमीन।
Oh, oh, he died.
ओ, वो गुजर गए।
Oh, he went in a car accident.
ओ, वो एक कार एक्सीडेंट में चले गए।
No, he cannot.
नहीं, वो जा नहीं सकते, वो नहीं जा सकते।
He cannot. No devil can touch that life
कोई शैतान में दम नहीं कि उस जीवन को छू ले,
because that body is under redemption.
क्योंकि वो देह छुटकारे के नीचे है।
Unless the maker says and allows it.
जब तक कि बनाने वाला ही उसके लिए हामी ना भरे या होने दे।
Nothing can harm him.
कुछ नहीं उन्हें नुकसान पहुँचा सकता।
I'm telling you the facts.
मैं आपको सत्य की बात कह रहा हूँ।
Amen.
आमीन।
And that's why everything in the life of a believer is planned.
और इसलिए हर एक चीज़ एक विश्वासी के जीवन में योजना के नीचे है।
Everything that happens is for a purpose.
जो कुछ होता है एक उद्देश्य के लिए होता है। Amen. I believe that.
And it has been God's will, and I really thank God for His graciousness that we be healed.
और ये खुदा का, खुदा की इच्छा रही है और मैं खुदा का धन्यवाद देता हूँ उसकी करुणा में, उसकी करुणा के लिए कि हम चंगाई प्राप्त कर पाएँ।
Many a times we find
बहुत तेरी दफा हम ये पाते हैं,
we are wrecking our mind in a direction,
हम अपने दिमाग को एक दिशा में बस फंसाते रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं,
and God wants to take us in a different direction.
और खुदावंद हमें एक फर्क दिशा में ले जा, ले जाना चाहते हैं।
It's important to see what God wants you and I to see.
ये बहुत जरूरी है कि देखें हम कि खुदावंद आपको और मुझे क्या दिखाना चाहते हैं, क्योंकि मैं ये विश्वास करता हूं
Because I believe we are living at the brink of a very, very important time
हम एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण समय की कगार पे रह रहे हैं
where God is doing something.
जहाँ पर खुदावंद कुछ कर रहे हैं। आमीन, आमीन।
Amen. God really bless you.
खुदावंद आपको वास्तविकता बरकत दे।
I will straight away move into the message of Hebrews, and today's part uh, would be basically doing much with church order.
मैं सीधे सीधे इब्रानियों वाले संदेश में घुसूंगा और आज का जो हिस्सा है मूल रूप से उसका संबंध कलीसियाई ऑर्डर के ऊपर आधारित है, चर्च ऑर्डर पे।
That is Hebrews chapter 7, part 2, and that's where we finish actually this Hebrew series.
और यह है इब्रानियों उसका सातवां भाग, उसका दूसरा सातवां अध्याय, उसका दूसरा भाग, और ये वो जगह है जहां पर इब्रानियों की श्रृंखला हम खत्म करते हैं,
Because that's where the prophet also finished it.
क्योंकि यहीं पर नबी ने भी इसको समाप्त किया।
Yeah, he finished it at chapter 7.
उन्होंने उसको सातवें अध्याय में समाप्त किया।
You say, Brother Brian, brother, the Hebrews has chapter till 13.
पर आप कहेंगे भाई बट इब्रानियों में तो तेरह अध्याय तक हैं।
Yes, it is.
जी हाँ हैं,
But he uh, took it chapter wise till 7.
पर उन्होंने चैप्टर वाइज अध्याय के रूप में एक एक करके सातवें अध्याय तक ही लिया,
Because after that, what scriptures he read, he read it at random from here and there in Hebrews and explained it in various messages.
क्योंकि जो बाकी के आयतें हैं, बाकी के अगले अध्याय हैं, जो कुछ उन्होंने आयतें पढ़ी उन्होंने इधर उधर से पढ़ी और उन्हें विभिन्न विभिन्न संदेशों में समझाया है।
That's right. But as far as taking as a chapter wise, it's still chapter 7.
ये बात बिल्कुल ठीक है, बट जहां तक बात रहे कि अध्याय अध्याय करके उन्होंने सातवें अध्याय तक ही लिया है।
Something like seven seals.
कुछ कहेंगे सात मोहरों के अनुसार,
Because he called Hebrews as a deep teaching.
क्योंकि उन्होंने इब्रानियों को गहरी शिक्षा के रूप में बोला।
Amen.
आमीन।
And now here we are in chapter 7.
और अब यहाँ पर हम सातवें अध्याय में हैं।
And chapter 7 is Revelations 10, in fact.
और जो सातवां अध्याय है, वास्तविकता में ये प्रकाशित वाक्य दस है,
Because that's where this Melchizedek came.
क्योंकि ये वो जगह है यहाँ जहाँ पर ये मलकिसिदक आया। आमीन।
God really bless you.
खुदावंद आपको वास्तविकता में बरकत दे।
Maybe if we find some time, we will see that direction a little later on.
अगर हमें वो समय मिले तो हम हो सकता है उस दिशा में भी जाएँगे।
But today, I would like to read to you. I'll skip first two or three pages.
और मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं और मैं पहले दो, दो तीन पन्ने छोड़ूंगा
And I'll straight away move to my point
और मैं सीधे सीधे अपनी बात पे आऊंगा
and come to paragraph 276.
और मैं आऊंगा अनुच्छेद 276 पे।
In 275 paragraph of uh, Hebrews chapter 7 part 2, I don't know if you have the same paragraphing, I don't know. But then in my book it is paragraph 275.
200 अब मेरी किताब में अनुच्छेद 275 है।
That's right, it is basically the initial part.
ये मूल रूप से शुरुआती हिस्सा, मैं नहीं जानता आपकी किताब में भी ऐसा ही है।
It's actually one, two, three, four, five. Five pages I have left. On the sixth page I am.
ये एक, दो, तीन, चार, पांच मैंने पन्ने छोड़ दिए और छठे पन्ने पे मैं हूं।
And he's now uh, giving little uh, words of commendation for Brother Neville.
और वो कुछ सराहने की बात कर रहे हैं भाई नेवल को।
Now we are holding our pastor out of the pulpit here for about six weeks, he's saying.
अब वो ये कह रहे हैं कि हम अपने पास्टर को पुलपिट से बाहर रख रहे हैं, लगभग छह हफ्ते हो गए।
Sorry. Just one minute, please.
एक मिनट कृपया।
He says, because, praise the Lord,
Praise Lord.
we are holding our pastor for six, because it was because Brother Branham was trying to take some meetings.
ये इसलिए हुआ क्योंकि वो इस बात को कह रहे हैं कि भाई ब्रैनम कुछ सभाएं लेना चाह रहे थे।
And by the way, before I go further,
और मैं कहूं अगर देखें हकीकत में, ऐसे मैं पहले आगे बढ़ूं
I think it must have been announced or it will be announced. Next Tuesday, we'll not have a meeting, but the meeting which was supposed to be on Tuesday will hold on Wednesday. And this is, and this is something which I want to tell you. On this coming Wednesday, that meeting which was scheduled on Tuesday, which we'll be holding, I will be uh, taking back those question and answers with you again. So try to cover up many as much as we can to finish up all those questions. So we'll continue our 28th December, uh, 28th December, brother, I said. The 28th December meeting which we began on question and answers, we'll be now picking up on 26th January. Amen.
तो मैं ये भी बताना चाहूंगा आपको, जैसे ये बात ये बात बता दी भी, भी गई है कि जो 25 तारीख अगला ट्यूसडे है, उस दिन की मीटिंग जो होनी होती है, जैसे हमारी मंगलवार की हमेशा मीटिंग होती है, वो हम शिफ्ट करके बुधवार को करेंगे 26 जनवरी को।
Amen.
और वो जो मीटिंग हमने शुरू करी थी 28 दिसंबर के रोज मंगलवार के दिन, वो जो प्रश्न उत्तर की मीटिंग थी उसको हम पूरा करेंगे, उसको हम कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करेंगे जितना सवाल और जवाब हो पाए उस दिन।
Continue करेंगे. Because it's not possible to finish 95 questions.
yes yes, जितना सवाल और जवाब हो पाए उस दिन हम उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे।
Yeah, yeah. Yeah, we saw only one long question that was Judges 19 on that day. We have many more actually.
हम, हमने एक लंबा सवाल देखा था न्याय 19 पे, और मैं कहूंगा बहुत तेरे और हैं हमारे पास,
But now I'm taking and starting Hebrews 7 also simultaneously
पर मैं इब्रानियों सात भी एक साथ उसके चालू कर रहा हूं
because I want to finish up with this fast.
क्योंकि मैं इसमें इसको पूरा करना चाहता हूं जल्दी।
Amen.
आमीन।
And by the way, he said, while I'm speaking, uh, rather, he's in paragraph 275, he says, sorry,
275 अनुच्छेद में वो कहते हैं
how Brother Neville has been held for six weeks, he says,
कैसे भाई नेवल को पास पुलपिट से अलहदा रखा है छह हफ्ते के लिए,
because actually Brother Branham was preaching certain things.
क्योंकि वास्तविकता में भाई ब्रैनम कुछ खास चीजों का प्रचार कर रहे थे उस वक्त।
Now, we, I don't like to do that, he says.
वो ये कहते हैं अब मैं इसको करना नहीं चाहता।
Why he says six weeks? Because that's when he's preaching this Hebrews.
क्यों वो छह हफ्ते कह रहे हैं? क्योंकि उसी दौरान वो इस इब्रानियों की श्रृंखला को प्रचार कर रहे हैं।
Chapter 1 to chapter 7 can't be preached in one day.
जो पहला अध्याय है उसे सातवें अध्याय तक एक दिन में प्रचार नहीं किया जा सकता।
So now it was about six weeks, he says.
तो ये लगभग अब छह हफ्ते हो चुके हैं।
Brother Neville is a lovely, sweet, kind brother.
भाई नेवल एक बहुत ही प्यारे, मीठे और दयालु भाई हैं,
And I'm sure that this church loves Brother Neville.
और मैं इस बात को पक्की तौर से जानता हूं कि ये कलीसिया भी भाई नेवल को बहुत प्यार करती है।
Yes, and I love him too, brother.
जी हाँ, और मैं भी उन्हें प्यार करता हूं भाई।
And I wish, and I not wish, I believe that when we go on the other side, we'll meet Brother Branham, we'll meet Brother Neville.
आमीन। और मैं विश्वास करता हूं कि जब हम उस पार जाएंगे तो हम भाई ब्रैनम से भी मिलेंगे और भाई नेवल से भी मिलेंगे।
But now he uh, makes a point here.
पर अब वो यहां पर एक बात कहते हैं।
Now, my church, listen to these things very carefully
अब मेरी कलीसिया इन बातों को बड़े ध्यानपूर्वक सुनिएगा,
because this has to do with church order.
क्योंकि इसका संबंध चर्च ऑर्डर से है।
And by the way, while I'm speaking,
और जबकि मैं ये बोल रहा हूं,
somebody in around this country somewhere is guilty of writing some cards
कोई ना कोई इस देश में या कहीं पर किसी इलाके में वो दोषी है इस बात का कि उसने कुछ कार्ड लिखे
to move Brother Neville out of this pulpit.
ताकि कोशिश करे कि भाई नेवल को इस पुलपिट से बाहर कर दे।
Brother Branham now addresses that person and says,
अब भाई ब्रैनम उस आदमी को संबोधित कह के, संबोधित होकर कहते हैं,
You are going to have to settle that with me.
तुम्हें पहले उस बात का फैसला मेरे साथ करना पड़ेगा, सेटल करना पड़ेगा उसे।
Uh huh. That's right. Uh huh. Yes, indeed.
हाँ हाँ जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है।
Now, I want you, it said that de- something about the deacon board.
अब मैं, अब मैं चाहता हूं कि कुछ ऐसा कह रहे थे डीकन बोर्ड के विषय में।
The deacon board has not one thing to do with that pastor.
Deacon board का कोई एक भी लेना देना नहीं है उस पास्टर से।
सुन रहे हैं आप?
क्या आप सुन,
Some time back, even in our church, we had a deacon board.
कुछ समय पहले यहाँ तक कि हमारे चर्च में भी एक डीकन बोर्ड था।
Yes, we had it.
जी हाँ, हमारे पास था,
But due to some reasons, it was dissolved.
पर कुछ कारणवश उसको खत्म कर दिया गया।
And the prophet also said that it can be dissolved.
और नबी ने यह भी बोला है कि उसको हटाया जा सकता है, डिसॉल्व किया जा सकता है।
So, so during the time when my father was the previous pastor, he did that.
और यह काम तब हुआ था जब मेरे पिता जो पिछले पास्टर थे उस समय हुआ था।
क्यों हुआ था? मैं इसका हिंदी में आपको कारण भी बताऊं।
आमीन। यस।
बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस पॉइंट को प्लीज समझने की कोशिश करें। पहले मैं एक तस्वीर रखूंगा, फिर मैं उसकी एक छोटी दूसरी तस्वीर भी रखूंगा। इस पृथ्वी पे जब आपको और मुझे रखा गया कि हम मसीह के प्रतिनिधित्व हों और हम मसीह को लोगों तक पहुंचाएं, आमीन। तो ये फिर अपेक्षा करी जाती है, मैं सोचता हूं मसीह की तरफ से कि हम जब किसी नए से बात करें तो हम अपनी छाप ना छोड़ें, वरन मसीह की छाप उस पर छोड़ें। क्या सच्चाई है? यानी कि वो नया शख्स किसे जाने? मसीह को। ठीक है बात? बात बिल्कुल परफेक्ट है। ऐसा ना हो मसीह तो भेजे मुझे, आपको, और मसीह तो रह जाए पीछे, आप आ जाएं उस भाई के और बहन के सामने। अब वो भाई और बहन आपकी ओर देखना शुरू कर दे और मसीह की तरफ देखना बंद कर दे ना, ये चीज गलत है। मैं इसी पॉइंट को लेकर आगे कहूंगा, ये तो नहीं मसीह की बात। मसीह का ही मैं सोचता हूं एक छोटा रूप पृथ्वी पे एक लोकल चर्च का पास्टर भी होता है। क्या सच्चाई है? और खुदावंद ने उसको एक, मैं बात कर रहा हूं भाई लाल के टाइम की पहले, आज हम आएंगे बाद में, ये क्यों हुआ था, क्या कारण थे। कारण बहुत ढेरे हुए थे, लेकिन मुझे एक्चुअल कारण मालूम है क्योंकि मैं था वहां पे, मैं जानता हूं कि क्या बात थी, इसलिए मैं इन चीजों को बोल रहा हूं। उस डीकन बोर्ड में हमारे कई भाई लोग थे, खुदा बहुत बरकत दे, हमारे तमाम भाई बहुत बढ़िया हैं, लेकिन एक छोटी समस्या उठ खड़ी हुई थी जो देखी गई थी बाद में। मैं इस पॉइंट को आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा, और मेरा कोई भाई या विशेष कोई टारगेट नहीं है, और ना मैं किसी भाई या बहन को टारगेट करना चाहता हूं, और ना मैं कभी करूंगा। मैं केवल एक आत्मा समझाने की कोशिश कर रहा हूं, प्लीज समझें। चर्च में जब ऑफिसेस बढ़ते हैं, जो कि खैर खुदावनी बांटते हैं, और फिर खुदावनी लोगों को आ, समझ देते हैं कि वो भाई आप ये करिए, भाई आप ये करिए, बहुत बढ़िया बात है। हुआ क्या कि जब ये डीकन बोर्ड काम करता रहा, बहुत बढ़िया काम चला, सब कुछ बहुत बढ़िया हुआ, कहीं एक जगह पे एक चीज आने लगी जो देखी गई, जो मेन कारण बनी डीकन बोर्ड डिसॉल्व होने का, वो ये था कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने का यह है कि मेरे प्यारे भाई, आप जब कलीसिया के किसी सदस्य से मिल रहे हैं तो आप ये समझ के चलें कि आप उस चर्च में जब खुदा ने एक पास्टर रखा तो उस पास्टर का प्रतिनिधित्व लेते हुए ही उस भाई से मिल रहे हैं। आप रिपोर्ट उसकी पास्टर को सुनाएँगे और बताएँगे क्या सही है, क्या गलत। लेकिन जब कुछ ऐसा होना शुरू हो गया कि बजाय पास्टर के पास लेके बात पहुंची जाए, खुद ही अपने कुछ फैसले सुना दिया आपने। कुछ लोगों ने ऐसा किया और ऐसा दिखना शुरू हुआ कि अब ये लोग पास्टर के और चर्च के बीच में आ गए। ये चीज ठीक नहीं थी, इसमें भी नजरअंदाज कर रहे थे। लेकिन तब कुछ फैसले, कुछ बातें जो हुई, जो खैर मैं अब यहां पे डिस्कस नहीं कर रहा क्योंकि इसको हुए भी बहुत साल हुए। तब ये चीज जब एक जगह से नहीं, दो तीन जगहों से, कई जगहों से हो गई, और तब दूसरी खबरें आई, फिर कुछ बातें ऐसी आई कि फिर डायरेक्टली लोगों ने पास्टर से बात करना शुरू करी, और तब डीकन ने गुस्से में कहा आपने मुझे बाईपास किया। आपकी समझ में आ रही है? डीकन ने कहा मैं आपका डीकन हूं, आपने मुझे बाईपास किया। उस भाई या बहन ने जो डायरेक्टली पास्टर को फोन किया, उसको लगा कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है। जब मैटर को गहराई में डाल के देखा गया तो कुछ समझ में आया कि हां प्रॉब्लम थी। इस चीज को देख के ये डीकन बोर्ड आज से कई साल पहले हमारे यहां डिसॉल्व किया गया। हम डीकन बोर्ड के विरोध में नहीं, अगर आगे कभी मौका मिलेगा तो अगर बनाने की जरूरत होगी भैया बनाएंगे, जैसे प्रभु की अगुवाई हो। ये मैं बता रहा हूं जब जो हुआ भाई लाल के टाइम पे, ये पॉइंट है बड़ा इंपॉर्टेंट समझने वाला। आप प्रचार के काम के लिए जा रहे हैं, ध्यान से सुनिए, जब बात आए चर्च की, और ये आज का रोग नहीं है, बहुत पुराना रोग है ये। जब प्रचारक किसी के यहां जाता है तो वहां जाने के बाद उसकी और प्रचारक की तो एक समझिए एक अंडरस्टैंडिंग बन जाती है, और वो अंडरस्टैंडिंग बनने के बाद वो जो शख्स है वो एक अपना गुट बन जाता है, और फिर वो गुट अपने आप एक साथ मिलकर चलता है। चर्च में देखा गया। This spirit, यह आत्मा सही आत्मा नहीं है ब्रदर। यह आत्मा कलीसिया को बांटती है। चलिए आपने अपनों को सुनाया, आप उनके साथ बैठते हैं, खाते हैं, यह भी हुआ, खाते भी उन्हीं के साथ हैं, चलो अच्छी बात है, आप उन्हें केयर दिखा रहे हैं।
अब एक मैं प्रचारक हूँ, मैं ये काम अपने कुछ लोगों के साथ चालू कर दूँ। तो कुछ समय के बाद क्या आपको लगेगा नहीं कि एक ग्रुप वहाँ बैठा है, एक ग्रुप वहाँ बैठा है, एक ग्रुप यहाँ बैठा है, एक ग्रुप यहाँ बैठा है? क्या हो गया कलीसिया का? जो शैतान ने चाहा था। कलीसिया विभाजित हो गई। और यही तो शैतान चाहता है। समझ मारिए आपके? तुम उनसे मत मिलो, तुम उससे मत जाओ। वो उन्होंने फ़ोन किया था, सुन लो, कोई बात नहीं, लेकिन जाना नहीं वहाँ। आगे समझ मारी है? ना हुआ होता क्या है कि अरे ब्रदर, हम तो लोगों की मुलाकात मसीह से करा रहे हैं तो तुम क्यों आ रहे हो बीच में? फिर लोगों को मसीह को जानने दो। लेकिन लोग मसीह को तो नहीं जान पाए, आपको ज़रूर जानते हैं कि आप कौन हैं। कृपया पॉइंट्स को बैलेंस करके समझें, प्लीज़। और इस पॉइंट के कारण होता क्या है, ऑफ़ कोर्स ये बट नेचुरल बात है, जो जाएगा, जो प्रचार करेगा, जो किसी को लेके आएगा, वो उसको ही पूछेगा, उससे बातचीत होगी और वहाँ आप आगे बढ़ेंगे, नो डाउट ये चीज़ें होती हैं। लेकिन उसके बाद एक लार्जर पिक्चर जो देखी, और मैं खुदा का धन्यवाद देता हूँ, मैं देखता आया, कई दिनों से भी देखा, खुदा का धन्यवाद हो, हमारे कलीसिया के बड़े प्यारे प्यारे भाई लोग हैं, चाहा कि लोगों को मसीह तक पहुंचाएँ और उसके बाद वो एक दूसरी जगह अपना काम करने लग गए। जब यहाँ दिल्ली में भी सेवकाई शुरू हुई तो वो भी ऐसी हुई थी। कुछ लोगों का तो बल्कि दिल शिकनी थी कि भैया जब तक बपतिस्मा नहीं, आप बहुत आते थे, अब जब हमारा बपतिस्मा हो गया, आपके विजिट्स काफी कम हो गए हमारे पास। तब हमने कहा भाई जैसे आप मर रहे थे और आपको छलांग मार के निकाला, हमने कोशिश करी, अब एक और है, अब हमें उसके पास जाना जरूरी है। अब यह तो है नहीं कि हम आपके घर में पूरी जिंदगी भर आते रहेंगे। खुदावंद ने कहा सारे जगत में जाओ या एक खानदान में जाओ और उसी खानदान को पालते रहो एक मुर्गी की तरह सालों साल। आज वो ऐंठ गया, आज वो बेबी की तरह दूध मांग रहा है, जैसे वो संडे का मैसेज आपने सुना। तो ऐसे बेबीज को कब तक पैटर्न करोगे? और अब टाइम तो आ गया कि you can't teach babies, तो अब कब तक बेबी अराउंड करते रहोगे? अब आपको जाना है आगे की तरफ, मिनिस्ट्री आगे की तरफ बढ़ रही है, कहीं और भी जा रही है, सच्चाई है। तो ये लोगों का की दिल शिकनी नहीं, लेकिन देखिए जब उस आत्मा में सेवकाई चली, उसका रिजल्ट आज ये कलीसिया है। खुदा का धन्यवाद हो। और आज कहीं पर भी खुदा के फजल से कोई ऐसा कोई खास द्वेष भाव को ऐसा कुछ नहीं है, और सब लोग जो आ रहे हैं सीधा सीधा चर्च ही आते हैं और चर्च में आके बैठते हैं और खुदा का कलाम सुनते हैं। और आज कल क्योंकि मीटिंग नहीं हो रही तो आप बाय वे ऑफ नेट सुन रहे हैं।
लेकिन ध्यान रखना, ये चाहे आप हो चाहे मैं हूँ, हम सब पे आयद होता है। जब हम अपना प्रभाव छोड़ना शुरू करें लोगों के ऊपर, ये लिख लो मेरे प्यारे सेवक भाई, तुम्हारी सेवकाई अब गिरना शुरू हो गई। जब लोगों पे आपका प्रभाव ज़्यादा हो, वचन का नहीं और कंडक्ट ऑर्डर जो नबी ने समझाया उसका नहीं, कंडक्ट ऑर्डर के ऊपर आपका कंडक्ट ऑर्डर आ जाए, तो फिर यह समझ लीजिए आपके अब सितारे गर्दिश में हैं, आपकी मिनिस्ट्री अब फॉल करना शुरू कर गई, ये गिरावट है। फिर आपके लिए एक दूसरी आयत आएगी, चेत कर कि तू कहाँ से गिरा है। वहाँ पे भी लिखा है तूने बहुतों को प्रेरित परखा और पाया कि वो झूठे प्रेरित हैं। लिखा वहाँ पे, ये एक आत्मा है ब्रदर। खैर वो एक दूसरी दिशा थी, लेकिन मैं खुदा का धन्यवाद देता हूँ कि खुदावंद ने तौफीक दी कि ये कलीसिया एस्टैब्लिश हो, और आज खुदावंद के फजल से सब लोग एकजुट होकर चल रहे हैं और वचन के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं देख रहा हूँ, खुदा का धन्यवाद हो। लेकिन जब डीकन बोर्ड डिसॉल्व हुआ था, उसका कारण यह था। ये बातें भाई आशीष आप पुलपिट से क्यों दोहरा रहे हैं? केवल इसलिए मेरे प्यारे भाई कि जब आप एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करें, वचन का प्रभाव छोड़ें, अपना नहीं। बातें कुछ ऐसे करें कि किसी की बुराई ना हो, किसी के विषय में आप बुरा ना कहें, लेकिन जो करेक्शन आपने करना है वो भी करें। और दूसरी तरफ आप जब किसी के यहाँ भी जाएँ, अपना प्रभाव छोड़ के ना आए। ये लो मेरा कार्ड, अगली बार फंसो तो मुझे कॉल कर लेना। समझ मारी है? मैं चलाता हूँ क्रेन, फंसों को निकालने वाली। समझ मारी है? तो मैं आपको कहना चाहता हूँ ये बात कि फंसों से निकालने का काम तो उन्होंने लिया है, तो प्रभाव वचन का छोड़ें, अपना नहीं। लोग आपको ना जाने, वचन को जाने। और अगर आपके लोग वचन को जान गए, वो गुटबंदी में नहीं पड़ेंगे तब तब उनका होराइजन इतना बढ़ जाएगा कि वो हर जगह बात करने के लिए खुश होंगे। वो केवल दो तीन भाइयों के साथ लिमिट होके अपनी एक कफलिया बना के नहीं घूमते फिरेंगे खाली। उन्हें मालूम है कि खुदावंद के जन यहाँ पर हैं, खुदावंद की दुल्हन है यहाँ पे, और मेरा हर कलीसिया का भाई बहन मेरा भाई बहन है। फिर ऊंच नीच का बैर भाव और दीवारें बनाने वाला सिस्टम नहीं चलेगा। जब यह होना शुरू हो तो यह समझ लीजिए आत्माएँ ठीक नहीं है ब्रदर, बिल्कुल ठीक नहीं है, और जरूरत है कि आत्माएँ ठीक करें। फिर thank God, मैं विश्वास करता हूँ ऐसा नहीं, लेकिन देखिए यहाँ क्या हुआ। Somebody is there
कोई वहाँ, कोई है
who wants to take Brother Neville out of the pulpit
जो भाई नेविल को पुलपिट से हटाना चाहता है
and is trying to gain the favor of the deacon board.
और वो जो है समर्थन लेना चाहता है डीकन बोर्ड का।
<laughs> Then the prophet says, Deacon board has not one thing to do with that pastor.
तब नबी कहते हैं, Deacon board का कोई लेना देना नहीं है उस पास्टर से।
इसे कहते हैं पार्टी पॉलिटिक्स। चर्च के कुछ मुढ़ लोगों को लो, जैसे इजाबेल ने किया था नाबोत को मरवाने के लिए, कुछ प्राचीनों को लो जो कलीसिया में कुछ समझे जाते हैं, उन्हें इन्फ्लुएंस करो, उनको अपने प्रभाव में लो और अपना काम करवा लो। आपकी कुछ समझ में आ रही है? लेकिन तब पीछे से फिर एलिया आया, आपको मालूम है फिर क्या हुआ। ये एक आत्मा है, वही आत्मा यहां काम कर रही है। हम डीकन बोर्ड को मूव करेंगे और डीकनों के मुंह से ये बातें निकलवाएंगे, मेरी बातें इनके मुंह से निकलेंगी। ये तमाम काम छिपे छिपे चल रहे थे, अचानक एक दिन खुल के सामने आ गए। कार्ड पहुंच गया भाई ब्रैनम के हाथ में। कोई है जो कार्ड बना रहा है। सन 2004 में कोई पेपर बनाता था और पेपर बना के दीवारों पे चिपकाता था। सोच में लग जाते थे, भाई कौन है जो करवाते थे वो सामने ही खड़े थे, जो सामने जो करवाते थे सारे काम वो सामने ही खड़े थे। भाईलाल ने उनसे बात भी करी और उन्होंने कहा अगर आज चर्च टूटता है ना, 80% लोग मेरे साथ हैं और 20% आपके साथ हैं। ये बोला था उन्होंने भाईलाल से कमरे के अंदर। खैर खुदा का धन्यवाद हो, आज सब कुछ इतिहास हो चुका है और उस 80% और 20% पे मुझे कुछ नहीं बोलना, लेकिन ये भाषा होती है राजनीतिक लोगों की, ये भाषा पवित्र आत्मा से भरे लोगों की नहीं होती। इतने मेरे साथ हैं उतने तुम्हारे साथ हैं। आपकी समझ में आ रही है आपके? फिर होता है कि हमने इसको खरीदा, हमने उसको बेचा, ये जो आ, पार्टी बंटवारा होता है, इन एमएलएस को हमने ले लिया, इन एमएलएस को तुमने ले लिया, ये चीजें भैया यहां पे नहीं चलती। ये है पॉलिटिक्स। तो हमारे यहां भी था कोई या थी जो चिट्ठी बनाते थे। क्या हुआ उन तमाम चिट्ठियों का और क्या हुआ उन चिट्ठियों के बनाने वालों का? आज सब इतिहास है ब्रदर। सब कुछ करने के बाद जिन्हें जहां पहुंचना था वो वहीं पहुंचे। ऐसे ही कोई यहां पर है, कार्ड बना रहा है और कार्ड बना के इधर उधर छिपे मैसेजेस डाल रहा है, लोग लोगों के पास मैसेजेस पहुंच रहे हैं। एक आज की तारीख पे वो कार्ड नहीं बनाएगा, आज की तारीख पे वो एक अननोन मैसेज डालेगा। कैसे डलता भैया मुझे डिटेल नहीं मालूम, वो चैट पे या व्हाट्सएप पे या कैसे, मेरे को मेरे को कैसे समझ में, वो एक मैसेज डाल देगा। ये क्या आया message? Brother Neville is not suppose to be the pastor, next week vote him out. अरे समझ मारी आपके? जैसे बाइबल में लिखा है, जब हमान ने अपनी चाल चली तो पूरा शूशन कंफ्यूजन में आ गया। तो ऐसे ही होता है, एक कंफ्यूजन की आत्मा फैलती है। मैं कुछ बोल रहा हूं और ये हो सकता है आज इस कलीसिया में ना अप्लाई हो रहा हो, दूसरी कलीसियाओं में अप्लाई हो रहा हो, क्योंकि कई और भी सुनने वाले हैं, मैं जानता हूं। लेकिन मैं एक आत्मा के विषय में जरूर बोलूंगा। तब भाई ब्रैनम कहते हैं, you have to settle that with me.
आपको उसका फैसला मेरे साथ करना पड़ेगा पहले।
The deacon board has not one thing to do with that pastor.
Deacon board का उस पास्टर से कोई लेना देना नहीं है, नहीं श्रीमान।
No, sir. The congregation in full has all the authority.
जो सभा है, कांग्रेगेशन है, पूरी तरीके से उनके पास अधिकार है।
A deacon board just a policeman here in this church,
एक डीकन बोर्ड तो केवल एक पुलिसमैन होता है इस चर्च में,
just to keep order and so forth.
ताकि अनुशासन को बनाए रखे और यही चीज order को।
But when it comes to rules,
पर जहां पर नियमों की बात आती है,
the whole church has to say so.
पूरी कलीसिया को इसमें बोलना पड़ता है।
This church is built upon the sovereignty of the local church.
ये कलीसिया तामीर कही है, करी गई है एक स्थानीय कलीसिया की आजादी के ऊपर।
Local church is sovereign.
जो लोकल कलीसिया है वो सोवरेन है।
What do you mean by that word sovereign?
इस शब्द सोवरेन का क्या मतलब होता है?
It can take its own decisions
ये अपने फैसले खुद ले सकते हैं
and it can run its own work.
और ये अपने काम को खुद चला सकते हैं।
Now there is a middle of the road, brother,
अब यह इसमें भी एक रास्ते का बीच है, मिडिल ऑफ the road है।
which I would say devil tries to pick up every word and plays a game with it.
आप पाएंगे कि शैतान जो है हर एक शब्द को उठा के उसमें ही चाल खेलने की कोशिश करता है, पर हमें उस विचार को पकड़ने की जरूरत है।
But we need to catch that thought. He's talking about a local church.
वो एक स्थानीय कलीसिया के विषय में बात कर रहे हैं।
अब क्या हुआ, सोवरिन शब्द को पढ़ लिया और तब कुछ लोग थे वो भी चर्च को छोड़कर निकल गए। हम भी सोवरिन हैं भाई, हमें ये चर्च समझ में नहीं आया तो हम इन्हीं के पड़ोस में एक अपना सेंटर खोल लेते हैं। और तब हम भाई ब्रैनम का ये सब ध्यान देखा, भाई ब्रैनम ने कहा चर्च सोवरिन है, हमें कुछ नहीं कोई कह सकता, हम अपने थॉट के मालिक हैं। समझ मारी आपके? इस किस्म से सोवरेंटी ब्रदर नहीं चलती। यहां फिर सोवरेंटी का की आड़ में, प्लीज समझने की कोशिश करिएगा, यहां सोवरेंटी की आड़ में मसीह की देह को फिर लोग विभाजित करते हैं।
जिस पॉइंट को मैंने बहुत साल पहले देहरादून में रखा था, मुझे आज भी याद है। सोवरेंटी के नाम पे कलीसिया की देह को कूट दिया, उसको विभाजित कर दिया। हम सोवरीन हैं, हम सोवरीन हैं। सही बात है, सोवरीन हैं अपने फैसले लेने के लिए। लेकिन तब आगे नबी सोवरेंटी का मतलब भी समझाएँगे कि यह सोवरेंटी किस किस्म की सोवरेंटी है। समझ में आ रही है आपके? क्या आप लोग सुनना चाहेंगे? This church is built upon the sovereignty of the local church.
ये कलीसिया एक स्थानीय कलीसिया की संप्रभुता पे आधारित है।
Therefore, I have nothing to say in moving this pastor or putting one in.
इसलिए मैं किस कुछ भी नहीं कहूँगा इस विषय में कि इस पास्टर को हटाया जाए या इसको लाया जाए।
I own the property.
मैं इस प्रॉपर्टी का मालिक हूँ।
It's given to the church.
ये कलीसिया को दी गई है।
You all are the church.
आज सब कलीसिया हैं।
You people are the one who control.
आप वो लोग हैं जो कि नियंत्रण करते हैं, अधिकार रखते हैं।
You are the church yourself.
आप कलीसिया स्वयं हैं।
And the church, the holy church of God, is the sovereignty or the Holy Spirit in that church.
Amen. और कलीसिया जो पवित्र कलीसिया है खुदा की, वो ही संप्रभु है और वो दर्शाती है पवित्र आत्मा की उस संप्रभुता को कलीसिया के अंदर।
हम सोवरीन हैं। बहुत बढ़िया बात है, आप सोवरीन हैं। इससे पहले कि आप सोवरीन हैं, पहले यह सुनिश्चित हो कि आप पवित्र आत्मा से भरे हैं या नहीं।
Amen. Yes.
क्योंकि सोवरेंटी को लेके भाई ब्रैनम यह समझा रहे हैं, यह सोवरीन एक्चुअली पवित्र आत्मा है
Amen. Amen.
जो कलीसिया का सिर है, मसीह।
Yes. आमीन.
वो है सोवरीन। एक व्यक्ति विशेष सोवरीन नहीं बन जाता, लोगों का झुंड सोवरीन नहीं बन जाता। जब लोगों का झुंड सोवरीन बनता है तो वो डिनोमिनेशन बनाता है, वो अकीदाएँ बनाता है।
Yes.
जहाँ मसीह की मातहती चली जाती है वहाँ पे निकुलीवाद आ जाता है। नाम रहता है सोवरीन का, लेकिन वहाँ आ जाता है निकुलीवाद।
Yes, that's
हम सोवरीन हैं, चर्च को अधिकार है। यही तो कहा था उस रोमन कैथोलिक ने भाई ब्रैनम से, चर्च को अधिकार है कि वो बाइबल भी बदल सकती है। पढ़ा नहीं आपने? मैसेज पढ़िए। तो हर चीज को बैलेंस करके समझने की कोशिश करें कि जब हम बात कर रहे हैं सोवरेंटी की, तो सोवरेंटी का मतलब क्या है? सोवरेंटी का मतलब यह नहीं है कि हम जैसे फैसले चाहें ले लें। सोवरेंटी कलीसिया की तब गिनी जाती है जब वो कलीसिया पवित्र आत्मा से भरी कलीसिया हो और हर व्यक्ति पवित्र आत्मा के द्वारा संचालित हो। जब कुछ जो कि पवित्र आत्मा से तो भरे हैं नहीं और राजनीतिक मन वाले हैं, जब वो कहें हम सोवरीन हैं, तो याद रखना फिर उस कलीसिया का या वहाँ उस इलाके का अंजाम बहुत ही दर्दनाक होगा।
वहाँ फिर मसीह की प्रभुता नहीं रहेगी, वहाँ पार्टी पॉलिटिक्स चलेगी। कोई बात समझ में आ रही है आपके? ये ध्यान रखिएगा। इसलिए सोवरेंटी को प्रॉपर समझना और खाने में रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे नबी ने कहा चर्च सोवरीन है। <coughs> सॉरी, लेकिन तब यह भी समझाया कि चर्च सोवरीन कैसे है। चर्च सोवरीन तब है जब वो सोवरीन पवित्र आत्मा उसके अंदर है। अगर पवित्र आत्मा से भरे हुए ना हो तो आप तो हर फैसला गलत लोगे, यही कह के कि हम सोवरीन हैं। अभी देखेंगे आगे में नबी एक पॉइंट बोलेंगे, इस सोवरेंटी को ही लेके मैं इस पॉइंट को फिर से लाऊँगा आपके सामने। सुनिए आगे। हाँ, एक पॉइंट लेकिन यह है कि जब कभी कोई फैसला ले तो पूरा कलीसिया मिलके वो फैसला लेगी।
आमीन।
नबी कहते हैं I own the property.
अ, मैं नबी कह रहे हैं कि मैं पूरी प्रॉपर्टी का ओनर हूँ, मालिक हूँ,
वो जो जमीन थी जहाँ चर्च बना, नबी ने कहा I own it,
मैं संपत्ति का पाल मालिक हूँ, ये कलीसिया को दी गई है, आप पूरी, आप सब कलीसिया हैं,
it's given to the church, you all are the church, you people are the one who control,
आप वो लोग हैं जो कंट्रोल करते हैं, आप स्वयं कलीसिया हैं।
you are the church yourself. The holy church of God is the sovereignty
जो पवित्र खुदा की कलीसिया है वही संप्रभु है,
or the Holy Spirit in that church.
या वो पवित्र आत्मा जो कि उस कलीसिया में पाया जाता है।
And the only thing I do is own the property,
और केवल मेरा काम यही है कि मैं इस जमीन का मालिक हूं
give it over to this church,
और जो मैंने दिया है इस कलीसिया को,
give it over for a church, and it's tax free.
और इसको इसलिए दिया है ताकि ये कलीसिया के रूप में इस्तेमाल किया जाए, चर्च के रूप में, और ये टैक्स फ्री है।
And the church elects their own pastors.
और कलीसिया अपने पास्टरों का खुद चयन करती है, मेरा उससे कोई संबंध नहीं।
I have nothing to do with it. And the only way this pastor could ever leave
और केवल एक ही तरीका है कि ये पास्टर अपने स्थान से जा सकता है,
would be the pastor decide himself to go,
वो ये होगा कि ये पास्टर खुद निर्णय ले कि वो जाना चाहता है,
or the majority of the votes of the church would have to say, change the pastor.
या जो कलीसिया में मत हो उनका अधिकांश हिस्सा ये कहे कि पास्टर को चेंज किया जाए।
ये सारी चर्च ऑर्डर को लेके कुछ बातें हैं, मैं आगे पढ़ रहा हूँ। And that's the only way.
और यही मात्र एक तरीका है,
No deacon board can do it.
कोई भी डीकन बोर्ड इस काम को नहीं कर सकता।
The deacon board only keeps order and things in the church.
जो डीकन बोर्ड है केवल वो अनुशासन से संबंधित चीजों को ही करता है चर्च में।
The trustees, they have nothing to do with it.
जो ट्रस्टी हैं उनका भी उसमें कोई लेना देना नहीं,
Only repair the church.
उनका काम ही केवल यह है कि कलीसिया में रिपेयरिंग का काम, मरम्मत का काम हो।
So you see, trustees is another office, deacons is another office.
तो आप पाएँगे कि एक ट्रस्टी जो है ये एक और ओहदा है और जो डीकन है वो दूसरा ओहदा है।
By His grace, our church has those trustees.
खुदा के अनुग्रह से हमारे पास, हमारे कलीसिया में वो ट्रस्टी पाए जाते हैं।
Only repair the church.
केवल कलीसिया में सुधार का या ठीक कराने का काम।
और वो सुधार का काम ही नहीं करवा सकते। And they can't do it until there's a the whole trustee board meets and says we'll build this or we'll do that.
और वो उस काम को तब तक नहीं कर सकते जब तक कि पूरा ही ट्रस्टी का बोर्ड जो है वो मिल के ये ना कहे कि हाँ हम इस चीज को बनाएँगे, पूरा करेंगे, हम ये काम करेंगे।
Then they have to ask the treasurer.
फिर उन्हें उस ट्रेजरर से पूछना होगा,
खजांची से पूछना होगा if they got the money to do it.
खजांची, खजांची से पूछना होगा कि क्या उनके पास वो पैसा है जो उस काम को करने के लिए।
Yes, sir.
जी हाँ श्रीमान।
So you see, that's the right order.
तो आप पाएँगे ये है सही तरीका।
But if there's any complaint against any member,
पर अगर कोई ऐसी कंप्लेंट हो किसी भी सदस्य के विरोध में,
if a member has a complaint against one another
अगर किसी सदस्य की ही कोई ऐसी कंप्लेंट हो किसी दूसरे सदस्य के विषय में, या कोई ऐसा गलत हुआ है,
or something wrong, you're supposed to go to that brother yourself
तो आपके लिए बाध्य है कि आप उस भाई के पास खुद जाएँ और उससे बात करें,
and talk to him. You and he alone.
आप और वो केवल अकेले।
समझ में आ रही है? सबके सामने ना सुनाते फिरें। बातें सामने कर रहे हैं, थे हमारे यहाँ पुराने, बोलते थे शक्ल देख के और फिर इधर देखते थे। तुमने भी सुना होगा, तुमने सुना, तुमने सुना। ये एक दुष्टात्मा है। जब किसी भाई या बहन का करेक्शन हो, उससे अकेले में बात करें। समझ में आ रही है आपके? ये बात फैलाने वाली बातें नहीं होती कि दस लोग जानते फिरें। आइए पढ़ते हैं। अभी देखिए, बड़ी दर्दनाक तो नहीं कहूंगा, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात है जो मैं बोलने जा रहा हूं। और नबी ने बोली, और मैं चाहूंगा कि मेरी कलीसिया का हर सदस्य, प्यारा भाई बहन, कान खोल के इन बातों को सुने, बहुत इंपॉर्टेंट है। If there is any complaint,
अगर कोई ऐसी कंप्लेंट हो
then you are supposed to go to that brother,
तो आपके लिए जरूरी है कि आप उस भाई के पास जाएं, आप और वो अकेले।
you and he alone. Then if they won't receive it,
और अगर उस बात को ना माने
then the next thing that takes place, you take one of the deacons or somebody and go with you to that brother.
तो फिर आप कुछ ऐसा करें कि आप फिर से उसके पास किसी भाई डीकन को या किसी को लेके जाएं उस भाई के साथ पास।
Then if he won't receive you,
और अगर फिर भी वो आपको ग्रहण ना करे
then you come tell it to the church.
तब आप आके इस बात का को कलीसिया को बताएं।
Then if the church, then if he won't receive the church,
और फिर वो कलीसिया अगर वो कलीसिया को भी ना माने तब बाइबल ने कहा
then the Bible said, let them be as a heathen and a publican.
तो वो एक अन्य जाति, वो मूर्ति पूजक और एक महसूल लेने वाले के बराबर गिना जाए।
With this regard, I would like to say,
फिर इस संदर्भ में मैंने कहना चाहूंगा,
we started certain processes in couple of lives.
हमने कुछ क्रियाओं को, काम को चालू किया है कुछ खास जीवनों में,
And this January 19, One month of an announcement is expiring
और इस जनवरी 19 को एक महीना इस घोषणा का खत्म हो रहा है।
regarding some people whose names I announced,
कुछ लोगों के संबंध में जिनके नामों को मैंने बोला था,
which have not approached me till now.
जो मेरे पास अभी तक के नहीं आए हैं।
And I told them that we'll have to take necessary action.
और फिर मैंने उन्हें बताया था कि हमें नियमित क्रियाओं को करना पड़ेगा।
So I'm just announcing it.
तो मैं केवल इसकी बात की घोषणा कर रहा हूं।
That time period expires on this 19th January.
वो समय की मोहलत जो है वो इस जनवरी 19 को पूरी हो रही है।
After that, the church would be free to make its decision.
उसके बाद कलीसिया आजाद होगी अपने फैसले को लेने के लिए।
और चर्च क्या आजाद होगी वही डिसीजन सुनाएगी जो नबी सुना चुके हैं।
आमीन।
उसमें कोई दो राय की बात नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या होगा वो देखने वाली बात होगी। बट लिसन केयरफुली, मैं आप सबसे अब एक दूसरी बात कह रहा हूं। ये तो खैर एक एक्शन है जो लिया गया। एंड एनी पर्सन
और कोई भी शख्स
that knows a guilty person
जो कि किसी दोषी आदमी को जानता है
and you don't go to them and talk,
और आप जाके उसके पास बात ना करें,
then you are the part of the church of God.
और जबकि आप खुदा की,
तब आप खुदा की कलीसिया का हिस्सा हो।
तब आप खुदा की कलीसिया का हिस्सा हो,
That's going to answer for that sin.
तब आप <coughs> खुदा की कलीसिया का हिस्सा हो जो कि जिसको जवाब देना पड़ेगा उस पाप के लिए।
अरे बड़ी मोटी बात है। आप चर्च में हैं और चर्च के लोग जगह जगह रहते हैं। आजकल तो है लॉकडाउन चल रहा है। एक इंसान होने के नाते मेरे लिए भी पॉसिबल नहीं कि मैं हर एक के घर में <coughs> जानूं कि <coughs> सॉरी क्या चल रहा है। लेकिन एक पॉइंट समझने की कोशिश करिए। नबी यहां एक बड़ी स्ट्रांग बात कह रहे हैं। अगर आपने कुछ गलत देखा अपने किसी कलीसिया के भाई या बहन में और आप उसे छुपा गए, तो न्याय के दिन जब उस भाई या बहन के गुनाह की बात आएगी तो जवाबदेही तुम्हारी होगी। अब आ गई बड़ी स्ट्रांग बात, यानी कि अब आप अपने आप को इवेड करके बैठ नहीं सकते। अब एक कैजुअल यस नो वाला एटीट्यूड, प्लस माइनस वाला एटीट्यूड लेके आप नहीं चल सकते, क्योंकि उसकी जवाबदेही आपको देनी पड़ेगी।
जिस क्षण आपने किसी चर्च के ब्रदर या सिस्टर में जिसके संपर्क में आप आए, मैं भाई से भी कह रहा हूँ, बहन से भी कह रहा हूँ, कुछ गलत देखा, तुरंत सबसे पहला स्टेप किसी को बताएँ नहीं, पहले उसी के पास जाएँ, अलोन, अकेले में। प्रोसीजर्स, अगर एक पास्टर गलती में है, गुनाहों में चल रहा है, उसको अलग करने का तरीका बिल्कुल फ़र्क है, वहाँ तीन गवाह चाहिए, कम से कम तीन। लेकिन जब एक कलीसिया के सदस्य की बात आए तो वहाँ पहले अकेले जा। तभी मैं पढ़ रहा हूँ सब आपके सामने। अकेले जाइए और अकेले जाके उस भाई या बहन से मिलिए आप, चाहे भाई या बहन, और बताइए। मैं कहूँगा अगर बहन शादीशुदा उन्होंने कुछ देखा, वो चीज अपने पति से शेयर कर सकती है, जो कॉन्फिडेंस में जाके फिर उस बहन से या भाई से मिले और मिलके उनको समझाएँ। समझ में आ रही है कि आपके जीवन में मैंने ये देखा, और नबी ने कहा सॉलिड प्रूफ होना चाहिए, खाली मुँह जमानी बोल नहीं। समझ में आ रही है आपके? और जब आपने देखा ये गलती है, आपने उसे करेक्ट किया, वो करेक्ट हो गया, प्रेज the Lord. आप एक गुनाह को चर्च से अलहदा करने में स्था, स्था, क्या कहेंगे, इस्तेमाल हुए। ये आपने बहुत बड़ा काम किया ब्रदर, कलीसिया में से गुनाह को निकाला। God bless you, God bless you भाई बहन, मैं जो भी होगा, ये तो बड़ी प्यारी बात है। लेकिन आपने गुनाह देखा, चलिए आपने पहली सीढ़ी पूरी करी, लेकिन आपने देखा कि वो गुनाह उसका खत्म नहीं हुआ, आप फिर उसको उसी स्टेप पे दबा गए, चलो छोड़ो, मैं भी क्यों जाऊँ, हम क्यों बुरे बने इधर उधर, बस यहीं आप गलत हो गए। अब अगले स्टेप दो तीन को लेके जाएँ, एक दो और, तब भी नहीं सुधरे, कलीसिया पे बात पहुँचे और फिर वो प्रोसीजर जो आपने पढ़ा है वो पूरा प्रोसीजर लगाया जाए। तब आप जिसने अपनी आँखों के सामने उस गलती को, गुनाह को होते देखा और आपने उसे छिपाया नहीं, आपके ऊपर अब उस गुनाह की छींटाकशी नहीं पड़ेगी, आप बच गए। समझ में आ रही है आपके? इस पॉइंट पे मैं आज आपको क्लियरिफाई करूँ, इस पॉइंट पे कलीसिया का हर जन इन्वॉल्व है। अब खाली पास्टर, एल्डर, कुछ कलीसिया के भाई लोग नहीं, हर भाई, हर बहन, समझ में आ रही है? यहाँ तक कि आपके अपने घर में ध्यान रखिएगा। क्या करें, क्योंकि घर की बात थी तो हमने बोली नहीं। घर की बात थी तो हमने कहा छोड़ो इस बात को, क्या बोलें, क्या कहें कभी। लेकिन ब्रदर, आपने पढ़ा है नबी के मैसेज में कैसे वो गया, वो डीकन और क्या था, वो किसी चर्च का वो था, उसका बेटा नहीं मानता था, फिर कैसे उसे डबल निमोनिया हुआ, फिर वो लौट के आया, वो ठीक हो गया। पढ़ा नहीं था आपने? तो क्या उसने छिपाया अपने घर को? ध्यान रखिएगा, स्टेज वन में अगर बात सॉल्व हो जाए, मैं कहूँगा बहुत बढ़िया। लेकिन अगर स्टेज वन में सॉल्व नहीं हो रही तो वो गुनाह फिर छिपाने की चीज नहीं है, वो फिर चर्च के सामने लाने वाली चीज है। पहले एक दो के साथ, फिर उसके बाद कलीसिया के साथ कि भैया हमने समझाने की कोशिश करी और ये नहीं समझ रहा, तो फिर कलीसिया से उसे आउट करें, और अगर वो खुदा का होगा तो खुदा पीटेगा और वापस लाएगा। ये सब आपके सामने पहले भी शेयर हो चुके हैं, लेकिन देखिए इस स्ट्रॉन्ग पॉइंट के साथ शायद शेयर नहीं हो पाया। अब तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट आ गया आज कि कलीसिया का हर ब्रदर और सिस्टर अब रिस्पॉन्सिबल है अगर उसने कुछ गलती को देखा। अगर आपकी आँखों के सामने कोई ब्रदर या सिस्टर कुछ गलती करता हुआ पाया गया, वहाँ पास्टर नहीं है, वहाँ कहीं और लोग नहीं, लेकिन आप हैं, आपने देखा, तुरंत यह आपका उत्तरदायित्व है कि आप उस भाई या बहन से मिलें अलोन, अकेले में, क्योंकि हमारा मकसद मारने का नहीं, बचाने का है, कंस्ट्रक्शन का है। पॉइंट समझ मारी आपके? इसलिए ध्यान रखिए ये बात। खुदावंद हमारे लोगों पर रहम करें। दो साल हो गए जबकि फेस टू फेस इंटरेक्शन अभी खैर इकतीस तारीख को मिले, देखा कलीसिया को, बड़ा अच्छा लगा। फिर भी सबसे नहीं मिल पाए और कहाँ से मिल पाए, मतलब सबसे मिलना शायद पॉसिबल था भी नहीं, लेकिन हाँ सबको नया साल मुबारक हुआ और खुदा ने आप लोगों को सबको बड़ी बरकत और आशीष दें। लेकिन मैं कहूँगा मेरे प्यारे भाई, जब आपको खुदा ने आँख बनाया अपनी, हाथ बनाया अपने, तो अब विजिलेंस में आप भी हैं। जैसे पुलिस कहती है, लोग कहते हैं कि आप सतर्क रहें, तो सतर्क हर व्यक्ति और भाई या बहन के लिए है। गुनाह कहीं से भी आ सकता है, लेकिन एक पॉइंट है जो कि यहाँ जिसने मुझे बड़ा स्ट्राइक किया, आपने देखा और आप चुप रहे, आप उसे भूल गए या छिपा गए, नजरअंदाज कर गए, पूछा आपसे भी जाएगा। गुनाह किया उसने, तुमने नहीं किया, गुनाह उसने किया, पुछवाई तुमसे होगी जिसने उसे नजरअंदाज किया।
पॉइंट समझ में आ रही है? यह है थोड़ी सी खतरनाक बात। यहां पे फिर अब रिस्पॉन्सिबल आप भी गिने जाएंगे। मैं कहूंगा हे प्रभु हमें क्षमा करें हमारे इन स्लैक एटीट्यूड्स के लिए जो गुजरे दिनों में हमारे रहे इस विषय को लेके। अगर हमने कुछ गलत देखा, जो हां सच में देखा और हम चुप रहे, प्रभु हमें क्षमा करें। खैर खुदा ने जो करना था खुदा ने किया, और जो उन्हें पलटा देना था उन्हें खुदा ने पलटा भी दे दिया। शायद हम इस आ, क्या कहेंगे, इस डेप्थ में इस बात को शायद नहीं समझे, लेकिन आज जब ये पॉइंट आया है तो इस पॉइंट को अब हम समझें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है हम सब के लिए कि हम अगर कहीं कुछ गलत देख रहे हैं तो उसे नजरअंदाज आज से अब ना करें। मैं सोचता हूं ऐसा पॉइंट आई क्यों रहा है? कहीं ऐसा टाइम तो नहीं आ गया जब हनानिया सफीरा नहीं रह पाएंगी? कहीं ऐसा समय तो नहीं आ गया जब पवित्र आत्मा से झूठ बोलना बहुत गलत बात, भारी बात पड़ जाएगी? ब्रदर नबी ने क्या बोला नहीं कि कलीसिया ऐसा पवित्र आत्मा रोम रोम से भर जाएगा, एक सिन फ्री चर्च। तो ये तैयारी हो रही है एक सिन फ्री चर्च वाली हालत में पहुंचने की ब्रदर। तो ये खाली चर्च ऑर्डर प्रीच नहीं हो रहा है, वही चीज प्रीच हो रही है। समझने वाली बात है। आगे पढ़ते हैं। And if any person has complained against a deacon
और अगर किसी भी व्यक्ति की कोई शिकायत है किसी डीकन के विरोध में
or against the deacon or somebody in the church,
या डीकन के या किसी भी शख्स के विरोध में कलीसिया में, उसके लिए जरूरी है तीन लोग पाए जाएं।
it takes three people. Three people would come by, witness at the mouth of two or three witnesses.
तीन लोग आए, गवाह जो हैं दो या तीन की गवाही से साबित होते हैं।
जब कभी किसी डीकन के विरोध में आप कुछ बात लाएं तो तीन गवाह साथ में लाएं अपने साथ। ये ऑर्डर है, रूल है ये। Come tell the pastor that there's a grievance against the deacon.
आके पास्टर को बताएं कि एक शिकायत आई है डीकन के विरोध में,
Then there's a grievance against a deacon. The deacon isn't a just man, a perfect man.
और अगर कोई शिकायत है डीकन के विरोध में तो डीकन जो है वो जस्ट धर्म धर्मी जन नहीं है, सिद्ध आदमी नहीं है।
धर्मी जन नहीं है, सिद्ध आदमी नहीं है। He must hold the office of a deacon blameless
उसे जो डीकन का औहदा है उसे बिल्कुल पाक होके जीना चाहिए और उसे पाक जीवन व्यतीत करना चाहिए।
and then found blameless. And if that congregation finds out that the deacon's not holding that office,
और अगर ये सभा ये पता लगाती है, उसे ये पता चलता है कि ये डीकन अपने औहदे को ठीक रीति से नहीं रख पा रहा है, तो वो तीन को अपने साथ लेके आता है
he gets three with him and takes it to the pastor.
और उस बात को पास्टर तक पहुंचाता है।
उस दिन जब फैसला हो रहा है उस डीकन को लेके, डीकन से कहा जाएगा कि तुम घर रहो।
That deacons asked to stay home over the night.
उस रात जो डीकन है उसे घर रहने के लिए बोला जाता है
And then the pastor from comes and brings the congregation together,
और फिर पास्टर आता है और फिर सभा को इकट्ठा करता है और उस शिकायत को बताता है।
gives the grievance. And if the congregation votes for the deacon to continue on,
और अगर जो कांग्रेगेशन है, जो पूरी सभा है, वो ये अपना मत देती है, वो हामी भरती है कि डीकन अपने ओहदे में बरकरार रहे,
the deacon continues on.
तो फिर डीकन वहीं बना रह सकता है।
If he can't want votes for the deacon to be dismissed,
और अगर वो ऐसा मत देती है कि डीकन को हटा दिया जाए,
they elect a new deacon that very night.
तो वो एक नया डीकन चुन लेते हैं उसी ठीक रात को।
See, this is the process of re election of deacon.
देखा, यह है एक तरीका फिर से चुने जाने का डीकन का।
Therefore, no one person has nothing to do with this.
तो फिर कोई अकेले एक आदमी का कुछ इसमें लेना देना नहीं है,
It's the majority of the people. Yes, sir.
ये जनता की जो मेजॉरिटी है उसका है, लोगों का, सॉरी।
थोड़ा सा मेरे साथ तेज ट्रांसलेट करिएगा ताकि हम थोड़ा आगे कवर कर पाए ब्रदर हैं। If 20 votes for him and 21 votes against him,
अगर 20 उसके उसके साथ में वोट करें और 21 उसके विरोध में वोट करें तो वो चला जाता है, या उसका विपरीत हो, ऐसा ही।
he goes. Or vice versa, see. That is the sovereignty of the local church.
तो अब ये लोकल चर्च की सोवरेनिटी है।
And then each one of the members has a say so in the church.
तो फिर हर एक सदस्य जो कलीसिया का है उसका कुछ कहना है, इस कुछ भी गलत हो जाता है
Anything goes wrong on wrong, then they can come right around, and the only thing they have to do is to be before God, that they're absolutely see that nothing hinders the moving of the church.
तो वो ठीक आ सकते हैं, और फिर उन्हें केवल एक चीज देखनी है खुदा के सामने कि कुछ भी चीज ऐसी ना हो पूर्णता कलीसिया के चाल चलन में कोई रुकावट बने।
But the full and complete authority of the church is the pastor.
परंतु संपूर्ण और पूरी अधिकार, पूरा अधिकार जो है कलीसिया का, वो पास्टर के पास है।
Read that in the Bible, see?
इस बात को बाइबल में पढ़िए, देखिए, अगर ये ऐसा नहीं है, ये बाइबल का ऑर्डर है,
If that's not, that's Bible order. Bible order. That's exactly right. There's no one above the elder.
ये बिल्कुल सटीक है, बिल्कुल सही है, कोई भी उस प्राचीन के ऊपर नहीं है।
I have nothing to do with what Brother Neville does here.
मेरा उसमें कोई लेना देना नहीं है जो कुछ भाई नेवल यहां पर करते हैं।
अब बॉन्ड सुनने वाली बात है।
आमीन।
That's up to you and Brother Neville.
ये आपके और भाई नेवल के बीच की बात है।
If Brother Neville wanted to preach Jehovah Witness doctrine, that's up to him and you.
अगर भाई नेविल यहोवा विटनेस की शिक्षा ये प्रचार करना चाहते हैं तो ये आपके और उनके बीच की बात है।
See, if he wanted to preach anything he wanted to, that's between you and him.
देखिए, अगर वो कुछ भी प्रचार करना चाहते हैं जो वो चाहते हो, ये बात आपके और उनके बीच की होगी।
That's all. If the congregation votes for him in there to preach that,
हाँ, अगर जो जनता है, अगर जो लोग हैं, वो इस बात पर वोट देते हैं कि हाँ इस चीज का प्रचार हो, ये बात बिल्कुल ठीक है, फिर ये उनके ऊपर आयद होता है।
that's all right. That's up to him. यह पॉइंट को समझने की कोशिश करिए। <laughs> क्या मैं नोटिस कर मेरी हंसी भी थोड़ी बदल गई है। पहले मैं थोड़ा फर्क हंसता था, आजकल थोड़ा फर्क हंसता हूं। नहीं, खैर चलिए, जैसे भी है, बट ये थोड़ी सी it's like a sneer और समथिंग लाइक अ चीकी स्माइल। चलिए खैर अच्छी बात भी है, अच्छी बात भी है। सोवरेंटी की बात हम कर रहे थे, कलीसिया सोवरीन है। अब आ गया एक पॉइंट, हिंदी में बोलूंगा क्योंकि हमारी अधिकांश लोग हिंदी जानने वाले हैं, ताकि वो बेनिफिट लें इस मीटिंग का। अगर ये चर्च नबी कह रहे हैं यहां वोट करती है भाई नेविल को कि वो यहोवा विटनेस की डॉक्ट्रिन प्रचार करें, बोले मेरा से कुछ लेना देना नहीं है, करें भाई, कलीसिया ने वोट किया नहीं। एज लॉन्ग कलीसिया ने वोट किया है कि भाई नेविल यहोवा विटनेस की डॉक्ट्रिन यहां प्रीच करें तो वो करें, ये आपके और कलीसिया के बीच की बात है। तो मैं कहूंगा क्या ये सोवरेंटी नहीं हुई? बिल्कुल हुई। कलीसिया सोवरेन अपने फैसले लेने में, लेकिन फैसला हुआ कैसा? अगर भाई नेविल यहोवा विटनेस वाली डॉक्ट्रिन प्रीच करें इस आड़ को लेके कि कलीसिया सोवरेन और कलीसिया भी आड़ लेके कि जो प्रचार हो रहा है वो सब सही है, तो क्या यह सही होगा? मैंने आपके सामने एक ही पन्ने के बाद उदाहरण में इस सोवरेंटी के पॉइंट को फिर लाके रख दिया ताकि आप सोवरेंटी के सही मतलब को समझें। सोवरेंटी तब तक है जब तक पवित्र आत्मा संचालक है। जहां पवित्र आत्मा के संचालन से लोग हट गए, पवित्र आत्मा से भरे लोग ना हो वरन शारीरिक लोग हों, वहां सोवरेंटी एक डिनोमिनेशन पैदा करेगी। सोवरेंटी के नाम पे एक ऑर्गेनाइजेशन पैदा होगी, जैसा पूर्व युगों में हो चुकी और आज नौ सौ निन्यानवे गिरजे हैं, सबके सब सोवरिन हैं आज। कृपया समझें सोवरेंटी का मतलब क्या है। सोवरेंटी तब तक है जब तक संचालक पवित्र आत्मा है, क्योंकि नबी ने कहा अल्टीमेटली सोवरिन पवित्र आत्मा है। अभी आगे कुछ दो वाक्य आएंगे जिसमें मैं पढ़ के सुनाऊंगा, जब नबी कहेंगे फैसला हुआ। हाँ अभी आएगा दो तीन लाइनें, और आप तब समझाएंगे कि नबी सोवरेंटी को लेके क्या बोलना चाह रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले मेरे सामने, भैया देखिए बीमार पड़ जाते हैं लेकिन फोन थोड़ी ना बंद होते हैं, इधर उधर से कई जगहों से बातें आई, और जब आती हैं तो हम बातें भी करते हैं, फैसले भी लेते हैं। हम सोवरिन हैं, सोवरिन के नाम पे मतलब उल्टा नाचो सीधा नाचो जो करना चाहो दोस्त करोगे क्या? याद रखना, आप तो अभी एक छोटा झुंड हो, लोकल चर्च हो। अगर आप मसीह की दुल्हन हो तो याद रखना मसीह की दुल्हन अंतरराष्ट्रीय है। वहां अपनी सोवरेंटी नहीं चलेगी, वहां सोवरेंटी चलेगी पवित्र आत्मा की। समझ में आ रही है आपके? इसलिए वो सोचो जो मसीह की देह सोचती है। इसी कारण तो मैं बहुत सारे निर्बल और रोगी हैं और बहुत से सो भी गए। यदि हम अपने आप को जांचते तो दंड ना पाते।
ये पॉइंट लोगों कईयों को ठुकने पिटने के बाद भी समझ में आया नहीं। हर लाइन का एक मतलब है जिसको हर लोग समझें। हर चीज के दो पहलू हैं। Full and complete authority church का कौन है? एक फॉर्मूला याद करें जिस फॉर्मूले को मैं यहां लिख रहा हूं। ये रहा पास्टर, ये रहे चर्च के लोग, जो भी ले लीजिए, और सबसे ऊपर है होली गोस्ट, जो होली गोस्ट से संचालित हैं। शायद ये डायग्राम बहुत साल पहले कभी बनाया भी था मैंने, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। एक मिनट के लिए ये पेन थोड़ा सा हल्का लिखता है, भैया नए पेन लाओ, ये पुराने पेन काम नहीं कर रहे। डस्टर को रब करना चाहिए, वो काला और कर रहा है। देख रहे हैं आप? चलिए चलिए, अच्छा पेन है। यह है होली गोस्ट, यह है pastor. God bless you, God bless you भाई। और ये हैं लोग। मैं इसको बहुत बड़ा एक गोला बना रहा हूं, चर्च। पॉइंट समझने की कोशिश करें। When the pastor is led by the Holy Ghost
जब पास्टर पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवाई प्राप्त हो और वो कलीसिया की अगुवाई करता है, खुदा आपको वास्तविक बरकत दे।
and he leads the church, God really bless you. It's a win-win situation.
ये एक बहुत बढ़िया स्थिति है, फिर कोई समस्या की बात नहीं।
There's no problem. In such a situation, the full and complete authority of the church is the pastor.
ऐसी स्थिति में जो संपूर्ण और पूरा अधिकार है कलीसिया पे, वो है पास्टर का।
पॉइंट समझ में आ गया? और हमेशा रहेगा।
आमीन। Yes.
Can this pastor do mistakes?
क्या ये पास्टर गलती कर सकते हैं?
As a man, yes.
हाँ, इंसान होने के नाते कर सकते हैं।
Yet God is using him,
तो अभी खुदावंद इनका इस्तेमाल कर रहे हैं
and God is using that office,
और खुदावंद उस ओहदे का इस्तेमाल कर रहे हैं
and he's the full and final authority.
और वो संपूर्ण फाइनल अधिकारी हैं।
But once it happens something like this,
पर कभी ऐसा हो
that this Holy Ghost and pastor gets cut.
कि ये पवित्र आत्मा और जो पास्टर हैं इनका जो संबंध है वो टूट जाए,
और ये तब होगा जब वो पास्टर बना था तब भी उसके पास पवित्र आत्मा नहीं था। सोचा गया कि उसके पास है। It was thought that he had it,
यह सोचा गया था कि उसको मिल गया है, पर उसके पास था नहीं वास्तविकता में।
but he didn't have it actually. Now this pastor runs a business in the church.
अब ये अब ये चर्च में पास्टर बिज़नेस चलाता है
Now the pastor runs bank business in the church,
और अब ये पास्टर बैंक का बिज़नेस करता है चर्च में,
makes people sureties,
लोगों को जामिन बनाता है,
runs pyramid schemes.
Pyramid जैसी स्कीम बनाता है नेटवर्क वाली।
What kind of leading is this?
किस किस्म की ये अगुवाई है?
I'm speaking somewhere.
मैं कहीं बोल रहा हूँ।
When businesses are being run,
जब बिज़नेस चलाए जाते हैं,
bank businesses,
bank के business, pyramid scheme,
pyramid schemes, and church members are lured into those schemes.
और जो कलीसिया के मेंबर हैं उन स्कीमों में जोड़ लिए जाते हैं,
He hides personal sins
वो अपने निजी गुनाहों को छुपाने लगता है
and glorifies others.
और बाकियों की तारीफ़ करता है।
Glorifies other people's sin. मतलब उन तारीफ नहीं कर रहा यहां पे, उनके गुनाह बड़े बड़े करके दिखाता है।
ओके, दूसरों के गुनाहों को बड़ा उजागर करके दिखाता है।
What kind of a spirit is this?
किस किस्म की आत्मा यह है?
Is that the Holy Spirit?
क्या यह पवित्र आत्मा है?
In that condition,
उस स्थिति में
is now he still a full and complete authority?
क्या वो अभी भी इस स्थिति में संपूर्ण और कंप्लीट अथॉरिटी है, अधिकारी है?
Let me tell you something.
मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा।
Either he repents and come back
या तो वो तौबा करे और वापस आ जाए
and really receive a new birth experience,
और वास्तविकता में नए जन्म का अनुभव प्राप्त करे,
which will show from his life
जो कि उसके जीवन से दिखेगा
and will show from his actions.
और वो उसके कामों से दिखेगा।
I hope you're understanding it.
मैं आशा करता हूं आप समझ रहे होंगे।
Or
नहीं तो
then in that situation,
फिर इस स्थिति में
तभी मैंने कहा हर लाइन के दो पहलू हैं।
आमीन,
दूसरों के गुनाहों को बड़ा बड़ा के दिखाता है, अपने छिपा लेता है। छोड़ो कर, कोई नहीं, छोड़ दो इसको, हटाओ किनारे। What kind of leading is this?
किस किस्म की लीडिंग यह है, अगुवाई?
That is not Holy Ghost leading.
ये पवित्र आत्मा के द्वारा की गई अगुवाई नहीं है।
इस टाइम पे फिर अब ध्यान देना पड़ेगा।
आमीन।
Either he, either he repents
या तो वो तौबा कर ले
and becomes right,
और ठीक हो जाए,
or if he doesn't remain right,
और अगर वो ठीक रहा, रह ना पाए
and if he doesn't make himself right and there's no change,
और वो अपने आप को ठीक भी ना करे, सुधरे भी ना और उसमें कोई बदलाव ना आए,
then can he be called a complete authority?
तो क्या उसे संपूर्ण अथॉरिटी कहा जाए, कहा जाएगा?
He's not Holy Ghost led.
वो पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवाई प्राप्त नहीं है।
For that, Brother Branham said another statement.
उसके लिए भाई ब्रह्म ने एक और वाक्य बोला,
Then you find yourself another pastor.
तब फिर आप अपने लिए कोई दूसरा पास्टर ढूंढें।
जिसके लिए then there are other scriptures in the Bible.
फिर उसके लिए दूसरे और विभिन्न आयतें हैं बाइबल में,
He said, he condemns those shepherds of Israel and said, then I will give them shepherds and pastors according to my heart.
तो वो उनको दोषी ठहराता है जो दूसरे उनके चरवाहे थे, और फिर बोलता है उस आयत में कि मैं फिर उन्हें चरवाहे और पास्टर दूंगा अपने हृदय के अनुसार।
I hope you're understanding it.
मैं आशा करता हूं आप समझ रहे होंगे इस बात को।
So these are the things to understand and weigh properly.
तो ये वो चीज है जिनके हमें समझना जरूरी है और इस तरीके को समझना जरूरी है।
कईयों ने इस लाइन का आड़ लेके कलीसिया को एक गुलाम बना दिया कि कलीसिया का जो भी है बिल्कुल चुप मुंह बंद करके बैठे। यानी कि अगर कुछ आपने गलत किया और कुछ गलत हो रहा है, बहुत गलत हो रहा है, नो डाउट बहुत गलत हो रहा है, और उस गलत होने के बावजूद तुम मुंह बंद करके बैठो, मत बोलो, तो मानो नहीं, pastor is the final authority.
Pastor he final authority है, इस बात को याद रखिए।
Remember that. Before pastor can be the final authority, read the message carefully, the sovereignties of the Holy Ghost.
ध्यानपूर्वक संदेश को पढ़िए। इससे पहले पास्टर फाइनल अथॉरिटी बने, जो सोवरेनिटी है, संप्रभुता है, वो पवित्र आत्मा की है।
Then Brother Branham says, if the church votes Brother Neville to preach a Jehovah's Witness doctrine, that's between you and the church.
तब भाई ब्रैनम कहते हैं, अगर कलीसिया इस बात का वोट देती है कि भाई नेवल जो है यहोवा विटनेस की शिक्षा प्रचार करें, तो ये कलीसिया और भाई नेवल के बीच की बात है।
Otherwise,
नहीं तो
I'll just read it out for you later on and show you something else.
मैं आपको उसको बाद में पढ़ूंगा और फिर दूसरी चीज दिखाऊं।
This doesn't rub, brother. Is there any other duster? It doesn't rub, actually. क्या छोड़िए। <clears throat> अब एक पॉइंट आएगा, देखिए। The only thing that I do
There'll be a point. तो केवल एक चीज जो मैं करता हूं
just is owning the property.
वो ये है कि मैं इस प्रॉपर्टी का मालिक हूं,
And if something or another comes by,
और अगर कोई और ऐसी चीज आ जाए
like moving the pastor,
जैसे कि पास्टर को हटाने की बात हो,
अब यहां पे इस केस में Brother Neville was a wonderful pastor.
अब यस, भाई नेवल एक बहुत बढ़िया पास्टर थे।
He was completely Holy Ghost filled.
वो पूरी तरीके से पवित्र आत्मा से भरे हुए थे। आमीन।
You could see from that life,
आप उस जीवन से देख सकते थे
amen, that he was a Holy Ghost filled man.
कि वो पवित्र आत्मा से भरे हुए आदमी थे।
To stand against such a pastor is standing against the Holy Ghost.
तो इस ऐसे किस्म के पास्टर के विरोध में खड़ा होना वास्तविकता में पवित्र आत्मा के विरोध में खड़ा होना होगा।
तब वो बात आएगी जो हनानिया सफीरा से बोला गया कि तुम क्यों शर्म नहीं आएगी, तुमने पवित्र आत्मा से झूठ बोला। अब तुम पतरस से झूठ नहीं बोल रहे, तुम पवित्र आत्मा से झूठ बोल रहे हो। समझ में आ रही है आपके? तो यहां फिर वो बात आयद होगी। और फिर उसका अंजाम क्या हुआ हनानिया सफीरा के साथ, आपको मालूम है? क्या सच्चाई है? God bless you, my brother. God bless you. I would like to just read it further for you. He says, I just own the property.
मैं आगे पढ़ना चाहूंगा। वो कहते हैं कि मैं केवल प्रॉपर्टी का मालिक हूं।
If you want to move the pastor,
अगर आप पास्टर को हटाना चाहते हैं,
tell me why.
मुझे बताइए क्यों?
Has he done anything?
क्या उसने कुछ ऐसा किया है?
Yes, we caught him drunk.
हाँ, हमने उसको नशे में पाया।
Or we caught him doing this or doing something that wasn't right.
हाँ, हमने उसको ये करते हुए पाया, ये वो करते हुए पाया जो ठीक नहीं था।
Have you got three witness of it?
क्या उसके लिए आपके पास तीन गवाह हैं?
Yes, we have.
जी हाँ, हमारे पास हैं।
फिर अगली चीज, them witness must first be tried.
तो फिर उनकी गवाहियों को परखा जाना चाहिए।
Don't receive an accusation against an elder lest it be by two or three witness.
कोई भी जो दोष है किसी प्राचीन के विरोध में ग्रहण ना किया जाए जब तक कि दो या तीन गवाह ना हो और पहले वो साबित किए जाएं किसी प्राचीन के विरोध में।
And let them first be proved against an elder. Then you have to swear to it.
और फिर आपको उसके लिए शपथ खानी होगी कि आपने ऐसा देखा था और उसे साबित करना होगा।
शपथ खान that you saw it and prove it. खाली मैंने देखा था नहीं, अब आप उसको किसके सबूत दें। बिना सबूत के आप एक प्राचीन के विरोध में गवाहियों को भी रद्द कर सकते हैं। गवाहियां तब गिनी जाएगी आपकी कि इस पास्टर ने यह किया जब आपके पास सबूत हो। समझ में आ रही है? सबूत लाइए सामने, और केवल एक नहीं तीन होना चाहिए। Then you have to swear to that you saw it, yes?
तो फिर आपको इसकी शपथ खानी पड़ेगी कि आपने उसे देखा है और इसे साबित करना होगा कि आपने इसको देखा था।
And prove it that you saw it. Then, if you did,
और तब अगर आपने ऐसा किया
then that sin's rebuked openly.
तो फिर उस पाप के विषय में उलाहना दिया जाता है खुले रूप में कि यह गलत है।
That it's wrong. Then say, congregation, do you want to change your pastor?
तब कहिए, सभा, क्या आप अपने पास्टर को बदलना चाहती हैं?
And if the congregation votes, forgive him
और अगर कांग्रेगेशन ये वोट करती है कि उसे माफ किया जाए और उसे आगे बढ़ने दिया जाए तो फिर ऐसा ही रहेगा।
and let him go on yet. that's the way it has to stand. That isn't that fair enough the way to run a church?
क्या ये बिल्कुल ठीक तरीका नहीं कि कलीसिया को कैसे चलाया जाए?
That's what the Bible said.
यही चीज़ बाइबल ने कही है।
We have no bishops and overseers
हमारे पास कोई बिशप या ओवरसियर नहीं है,
and boards and so forth.
या कोई ऐसा बोर्ड या ऐसी कोई चीज़।
Move this one in and got a lot of authority.
हाँ, इसको हटा दो, उसके पास ज़्यादा अधिकार हो।
There's nobody got authority here but the Holy Ghost.
यहाँ पर किसी के पास अधिकार नहीं है, केवल पवित्र आत्मा के अलावा।
नहीं नहीं अभी तो थोड़ी देर पहले कह रहे थे आप सबके पास अधिकार है। Church is the authority अब कह रहे हैं Holy Ghost is the authority क्या वाक्य दो दो हो गए? मैं आज खुल के समझा रहा हूं सोवरेंटी का मतलब क्या है।
Amen, amen.
There's nobody got authority here but the Holy Ghost.
किसी के पास अधिकार यहाँ पर नहीं है, केवल पवित्र आत्मा के।
And that's right.
और यह बात ठीक है, वो ही मूविंग का काम करते हैं
He does the moving. And we take him as the majority of the people.
और हम उन्हें ही लोगों की जनता का, लोगों की मेजॉरिटी मानते हैं,
The way the people go,
जिस तरीके से लोग चलते हैं।
we understand that's the leading of the Holy Ghost.
हम जानते हैं कि यही है पवित्र आत्मा की leading।
And then if one side wants to do this,
और अगर एक पक्ष इस काम को करना चाहता है और दूसरा पक्ष वो काम करना चाहता है और एक पक्ष जीत जाता है,
and the other side wants to do that, and the side wins, the losing side, what do they do about it?
तो जो हारने वाला पक्ष है वो क्या करता है उसके विषय में?
क्या वो चर्च छोड़ के नया चर्च बनाए? Join right in with the rest of them.
ठीक उनके साथ हो ले जो कि बाकी के हैं।
Said we were wrong then. तब ये कहें ठीक है फिर इसका मतलब हम गलत ही होंगे। अब चाहे समझ में आए ना आए कि हम कहां गलत थे, लेकिन ये माने कि कहीं पे हम गलत थे।
Yes.
We'll go right on cause the Holy Ghost has made that choice.
हम ठीक आगे बढ़ेंगे क्योंकि पवित्र आत्मा ने यही चुना है।
क्योंकि जो कलीसिया के बाकी हैं उनका सबका यही चुनाव है।
ठीक,
हमें मानना है कि कलीसिया में पवित्र आत्मा है, या तो यही मानते शुरू से कि कलीसिया में पवित्र आत्मा है नहीं, तो फिर तुम कलीसिया में कर क्या रहे थे? तुम तो पहले ही विभाजित थे। या अगर मानते हो कि हाँ भाई कलीसिया में पवित्र आत्मा है, तो जब कलीसिया में मेजॉरिटी कोई फैसला ले और तुम उस फैसले के साथ नहीं हो, तो भी दिल से मानो आमीन, मैं इस कलीसिया के साथ खड़ा हूं। We'll go right on cause the Holy Ghost has made that choice.
हम ठीक आगे बढ़ेंगे क्योंकि पवित्र आत्मा ने ही यह चुनाव किया है।
खुदावंद के फजल से इनमें से शायद भी एक भी पॉइंट आज की तारीख पे हमारी दिल्ली की कलीसिया पे शायद होल्ड नहीं करता आज की तारीख पे। मैं खुदा का ही धन्यवाद दूंगा इसके लिए और दुआ आगे भी ऐसा ही रहे।
आमीन।
लेकिन कुछ कुछ जगहों पे बाहर जो बातें आज मैं प्रचार कर रहा हूं उनका मीनिंग है, मुझे मालूम है।
लेकिन फिर भी सही है तो क्या हो गया? गलत क्या है, क्या चीज़ नहीं, जानना ज़रूरी नहीं है क्या?
Amen.
ताकि आगे को बच के रहें।
Amen. Yes.
अभी एग्ज़ाम्पल लेते हैं डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स का, अमेरिका की पार्टियाँ, और कहते हैं अगर रिपब्लिकन जीता है तो डेमोक्रेट्स को फिर सपोर्ट करना चाहिए। और डेमोक्रेट जीता है तो फिर रिपब्लिकन सपोर्ट करते हैं उनके बिल्स के पास होने में। नहीं तो एक अगर आधी आधी हंग पार्लियामेंट हुई तो कोई डिसीज़न कभी पास ही नहीं हो पाएगा फिर। है नहीं? फिर देश का क्या होगा? देश बैठ जाएगा। तो ऐसा हो नहीं सकता। फिर से वो पॉइंट लेकिन ला रहे हैं। Now there's anything wrong in the church that you ever know of
अब अगर कोई ऐसी भी चीज़, ऐसी चीज़, कोई भी चीज़ गलत हो जो कलीसिया में हो, जिसको आप जानते हो, जिसको आप जानते हो,
आप जानते हो सम इंडिविजुअल और some person और एनीथिंग
कोई व्यक्ति विशेष या कोई खास शख्स या कुछ ऐसा,
you are duty bound and will answer before God
आप कर्तव्यबद्ध हैं और खुदा को इसका जवाब देना पड़ेगा
if you don't clear that thing out.
अगर आप उस चीज को ठीक ना कर लें।
वो बहन तो उस तांत्रिक के पास गई थी। अरे गई है भाड़ में जाए। नहीं। उस बहन को ये क्या कर रही हैं आप? कुछ नहीं, ऐसे ही ऐसे ही, मैं ऐसे ही चली गई। वो मैं, मैं सोच रही थी कुछ नहीं। क्या आपको मालूम है मर जाएँगे? फिर उन चीज़ों से। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, लेकिन फिर नहीं फिरे, फिर चल दिए। समझ मारी है? मैं क्या क्या बोलूँ ब्रदर इस मंच से? खुदा का धन्यवाद हो। अधिकांश जगहों पे जो बातें मैं एक दो बोलूँगा वो नहीं हो रही। 99.9999 परसेंट ठीक ही चल रहा है। इक्का दुक्का जगह की खबर बताऊँ। बच्चे के साथ गलत काम हुआ। आपको सुन के अजीब लगेगा। और दूसरे लोग उसको बैठ के छिपा रहे हैं। समझ मारी आपके? दूसरे लोग उन चीज़ों को छिपा रहे हैं। एक छोटे बच्चे के साथ गलत हुआ। जो करने वाला था वो चला गया। जब उनको करेक्ट करने वाली बात आई तो दूसरों ने अपोज किया। ये क्या कर रहे हैं आप? मैं कहूँगा, आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं? तुम्हारी खबर मेरे पास पहुँच चुकी है। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ एक दिन का। याद रखना, मन से बोल रहा हूँ किसी के लिए। सुन ले, अगर वो सुन रहा है या सुन रही है तो।
और भी खबरें हैं। घरों में गंध, जिसे मैं यहाँ से मन से बोलना नहीं चाहता। हमारे घर की बात है, हमारे घर की बात है, हमारे घर की बात है। मैनपुरी में हमारा अपना इलाका है, एटा मैनपुरी फरुखाबाद भाई। भाड़ में आलू भुनते हैं, देखें आपने? बालू के नीचे, रेत के नीचे। आलू ऊपर से वैसा का वैसे ही रहता है, अंदर से जब गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो पिलपिला हो जाता है, मुलायम बिल्कुल। गुनाह भी कुछ ऐसा ही होता है। समझ मारी है, रेत के नीचे उबलता है वो और अंदर ही अंदर सड़ाता है। समझ मारी है? ऐसा ना हो कि एक दिन आए कि अपने परिवार के गुनाहों को छिपाने के चक्कर में तुम्हारा संपूर्ण परिवार बर्बाद हो जाए। तुम बर्बाद हो जाओ मेरे भाई, मेरी बहन। गंध लेके बैठे हैं परिवारों के अंदर। आप सोचते हो आपकी खबरें हमारे पास है नहीं, लेकिन क्योंकि केवल खबरें हैं, कोई सबूत नहीं है। जब तक आप ही गुनाह का उजागर ना करो, हम क्या करें? हम तो आपके घर में आके बैठे नहीं हैं। जहाँ से बात आती है, हम एक्शन लेते हैं। आपकी तरफ़ से बात आएगी नहीं, हम कैसे एक्शन लें? लेकिन याद रखना, आज ये मैसेज पढ़ा जा रहा है तुम्हारे सामने। अगर तुमने कुछ गलत देखा और चुप रहे, छिपाया, उसका जवाब तुम्हें देना पड़ेगा मेरे भाई, मेरी बहन। साथ सही चीज़ का दो, गलत का मत दो। और अगर गलत का दोगे तो सड़ोगे, भुगतोगे ही नहीं, मैं कह रहा हूँ सड़ोगे। और सड़ते कहाँ हैं आपको मालूम है? इसी कारण तुम्हें बहुत तेरे निर्बल और रोगी हैं और बहुत से सो भी गए। मीटिंग में आके जब बैठते थे, सोते थे, ज्वाइनिंग रेंगती थी। अब यह हो रहा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। कहने बाद मैं फिर कह रहा हूँ, हर जगह की बात नहीं है। है इक्का दुक्का ही लोग। ऐसे इक्का दुक्का की तो खबरें हैं, उनकी क्या करें जिनकी आज तक खबरें ही नहीं पहुँची। अब तो भाई जवाबदेही आपसे खुदावंद लेंगे आज के मैसेज के बाद। ये लिख लेना, आपने कुछ गलत देखा तुरंत जाइए करेक्ट करिए। आपने गलत को करेक्ट नहीं किया, आपसे जवाबदेही होगी। वो करेक्ट नहीं होता तब आप दो को लेके जाइए, फिर तीन, और जो भी है जो कलीसिया का प्रोटोकॉल है जो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। तो ये पॉइंट बार बार लौट के आ रहा है आज मैसेज में आपके लिए, मेरे लिए। समझ मारी आपके?
जो कुछ चर्च में, मैं I M S I line को पढ़ भी देता हूं। You are duty bound and will answer before God
आप कर्तव्यबद्ध हैं और आपको जवाब देना पड़ेगा खुदा के आगे अगर आप उस चीज को ठीक ना करें।
if you don't clear the thing out. You, the church.
आप जो कलीसिया हैं,
Now you remember, it's not on my shoulders.
अब आप ये याद रखिए, ये मेरे कंधों पे नहीं है, पर ये आपके ऊपर है।
It's on yours. And anything wrong in the church,
और कुछ भी गलत हो कलीसिया में,
God will make you answer for it.
खुदावंद आपको उत्तरदायी ठहराएगा कि उसका आप जवाब दें।
That's right. That's the way he runs his church.
आमीन। यही है तरीका, वो अपनी कलीसिया को ऐसे ही चलाता है।
So, इसलिए आज के बाद जो हो गया हो गया। अगर नादानी में हुआ खुदा क्षमा करे। आप सबकी ओर से मेरी भी खुदा से दुआ है, हमें खुदावंद क्षमा करें। लेकिन आज से अपने कानों को खोलें। अभी गुजरे दिनों में मेरे पास एक फोटो आई दिल्ली के बाहर से। ये आपके चर्च की बहन ही है। मैंने कहा ये शक्ल देखें तो शक्ल तो बड़ी अजीब किस्म की है वो, जो कि दुनिया की है। बाद में मुझे कहा गया कि ब्रदर ये एक्चुअली हो ही नहीं सकता, ये मॉफ्ट पिक्चर है। मैंने कहा ऐसी मॉफ्ट पिक्चर बनाने वाली शैतानी करेगा कौन भाई? और मॉर्फ भी करके अगर ये तस्वीर पेंट करी जा रही है तो ये मॉर्फ हुई क्यों? कौन कर रहा है इसे मॉर्फ? बाइबल लिखा है अगर एक स्त्री के विरोध में कुछ गलत हो और चिल्लाए नहीं तो मारी जाएगी। मैं पूछूंगा उस बहन से, क्या आप चिल्लाई? ये गलत हो रहा है, ये क्या किया जा रहा है, क्या आपने प्रोटेस्ट किया? मेरे पास तस्वीर आई, मैं चुप हुआ। मैंने बाद में कहा कोई बात नहीं brother, God really bless you, जब मेरा मौका लगेगा मैं मिलूंगा और मैं इस पे एक्शन जरूर लूंगा और मैं लूंगा। खुदा रहम करें। जो जो हमारे पास बात आएगी भाई हम तो एक्शन लेंगे। तो मेरा मतलब कहने का ये है, my brother, if you see something wrong,
अगर आपको चीज गलत दिखे,
don't stop, go to that brother and bring a word of correction to him from the word.
रुकिएगा मत, उस भाई के पास जाइए और उसके सामने सुधार लेके आइए वचन से।
And if he doesn't get corrected,
और अगर वो सुधार को ना ले,
take one more with you.
एक और को अपने साथ लेके जाइए।
And if still doesn't, bring it to the pastor and the church.
और अगर फिर भी ना ले, ये पास्टर और कलीसिया के सामने लेके आइए।
We follow the protocol.
हम इस प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं।
Then you take away from you that responsibility.
तब अपनी आप उस जिम्मेदारी से आप आजाद हो जाते हैं।
आप समझ में आइए?
In fact, that is a prescription from today onwards
वास्तविकता में तो ये है प्रिस्क्रिप्शन आज से
for a sin free church.
एक पाप रहित कलीसिया के लिए। आमेन yes ये बात बिल्कुल सत्य है।
It's a fact. Now, coming to this blessed old message here,
अब वापस आते हुए इस मुबारक संदेश के pass,
you now, I want you to know that this tape recorded, so remember this message.
हाँ, अब आप ये जानते हैं कि मैं चाहता हूं कि आप ये जानें कि ये टेप रिकॉर्ड हो रहा है, इस संदेश को याद रखिएगा।
And the tape recordings of the church,
और जो टेप रिकॉर्डिंग होती कलीसिया की,
the orders and rules of the church, it's on tape recording.
जो ऑर्डर और जो नियम है इस कलीसिया के, ये रिकॉर्डेड हैं टेप में, ये बाइबल के अनुसार हैं।
That's according to the Bible. We don't run it.
हम इसको नहीं चलाते।
There's nobody in the head nor all. We are all the same.
यहां पर कोई भी सिर नहीं है, कोई भी नहीं, हम सब समान हैं।
But we got a leader
हाँ, पर हमारे पास एक अगुआ है जो कि पास्टर है,
that is the pastor as long as he's led by the Holy Ghost.
जब तक कि वो पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवाई प्राप्त है।
अब आ गई वो बात।
आमेन, यस,
तो जो हम बोल रहे थे आत्मा पकड़िए, आत्मा वही है।
आमेन, यस,
All right.
ठीक है।
Now here there's going to be a lot of questions.
अब यहां पर बहुत सारे सवाल होंगे,
So the next time that you give out and Brother Neville puts on the radio that I'm to be here,
और जब अगली बारी जब आप यहां पर आए और भाई नेवल इस बात को रेडियो पे बताएं कि मैं यहां पर आने वाला हूं, आप अपने सवालों को लिखें,
you write out your question so you and I can fuss it together.
तो फिर मैं हम सब इकट्ठा होकर इस पे विचार विमर्श करें।
All right. Now I've taught on the perseverance of the saints.
ठीक है, हाँ ठीक है, मैंने संतों के धीरज के ऊपर प्रचार किया है।
मैं आपके सामने साइनॉप्सिस ले रहा हूं। अब यहां से कुछ स्ट्रांग बातें शुरू हो जाएंगी। टाइम भी निकल गया, लेकिन मैं कुछ दो तीन मिनट बात करके मैं बंद करूंगा। He is now trying to uh, rehearse what he has shared in Hebrew series.
अब वो उस बात को दोहराने की कोशिश कर रहे हैं जो कुछ उन्होंने इब्रानियों की श्रृंखला में प्रचार किया है।
Doctrine number one,
शिक्षा नंबर एक,
perseverance of saints.
संतों का धीरज।
This is first doctrine.
यह है पहली शिक्षा।
Supreme deity of Jesus.
सर्वोच्च यीशु मसीह की खुदायत।
Hallelujah.
Hallelujah, amen.
This is the next doctrine.
यह अगली शिक्षा है।
Our Lord Jesus Christ, the most blessed Lord.
प्रभु यीशु मसीह के सबसे मुबारक प्रभु हैं।
Amen. Security of the believer.
विश्वासी की सुरक्षा,
Security of the believer.
विश्वासी की सुरक्षा।
Number four, foreordination, predestination.
चौथा, पहले से ठहराया जाना, पूर्व नियुक्तिकरण,
Foreordination,
पूर्व नियुक्तिकरण, पहले से ठहराया जाना।
predestination. Now listen to it carefully.
अब ध्यानपूर्वक से सुनिए।
He has just named a few.
उन्होंने कुछ को ही उल्लेख दिया यहाँ और बहुत ही और चीज़ें।
And many of those things. Listen how he addresses his church.
देखिए वो कैसे संबोधित करते हैं अपने कलीसिया को,
Which I knew in my congregation is many legalists.
जिसको मैं जानता था कि मेरी कांग्रेगेशन, मेरी सभा में बहुत सारे कानूनवादी हैं,
मेरी ही सभा में भाई ब्रैनम कह रहे हैं बहुत सारे कानूनवादी हैं which is perfectly all right, absolutely.
जो कि बिल्कुल ठीक है, सही बात है।
But now the thing, I'm a legalist too,
हाँ, बट अब बात यह है मैं भी कानूनवादी हूं, पर मैं उसके साथ साथ कैल्विनिस्ट भी हूं।
but I'm a Calvinist. I just believe the Bible, that's all.
मैं केवल विश्वास करता हूं बाइबल पे, यही।
Now, some of those questions,
अब को उन सवालों में से कुछ
what he's saying is that I preach these things and there might be people who have questions on these doctrines.
वो ये कहना चाह रहे हैं कि मैंने इन चीज़ों का प्रचार किया है क्योंकि कुछ लोग होंगे जिनके सवाल होंगे इन शिक्षाओं को लेके।
I just believe the Bible, that's all. Now, if some of those questions
अगर उन सवालों में से कुछ मैंने जिन पे सिखाया है,
I've taught on, evidences, sensations,
हाँ, प्रमाण, अनुभूतियां हैं,
evidence, I will say, of the Holy Ghost.
मैं कहूंगा प्रमाण पवित्र आत्मा का।
Hallelujah. Oh, this is a wonderful doctrine.
ओ, ये बहुत ही अद्भुत शिक्षा है, मैंने कुछ ही का नाम लिया है।
I just named a few. Evidences and what sensations are.
हाँ, प्रमाण क्या है और जो अनुभूतियां हैं वो क्या होती हैं।
And so forth, and all those things you might have disagreed with.
हाँ, ये तमाम चीजें, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजों से आप असहमत हुए, हुए होंगे।
So, one of these nights, maybe let's make it.
तो इन्हीं किन्हीं रातों में,
Are you in a big hurry to get back up in here?
हाँ, तो हो सकता है कि आप जल्दी में यहाँ पर वापस आने के लिए,
Let's make it Wednesday night.
ओ, आइए हम इसको वेडनेसडे की रात रखें।
This coming Wednesday night.
ये आने वाली वेडनेसडे की रात,
Then I think I, I can have that then.
हाँ ठीक है, फिर मैं सोचता हूं मैं उनको उस दिन कर सकता हूं।
Bring your question in Wednesday night.
अपने सवालों को वेडनेसडे की रात में लेके आइए। My my, thank you Jesus.
कोई सोच रहा होगा ये सब प्लान करके आया भाई आशीष।
No no,
समझ में आ रही है? मैंने ब्रदर राजीव भाई बैठे हैं, भाई टाइटस बैठे हैं, हिब्रूज की किताब ब्रदर आज सुबह निकाली थी। आपसे कब बात हुई मेरी? कल। भाई से कल हुई थी, वेंसडे का डिसीजन हुआ। आज ये जब निकाला, अब नबी कह रहे हैं अगले बुधवार की रात हम क्वेश्चन आंसर्स रखेंगे।
praise Lord.
अगली बातें पढ़ता हूं, एक दो बातें सुन लीजिए क्योंकि यहां से कुछ अब लाइना बदलना शुरू होगी। एक तो मैंने चर्च ऑर्डर के बारे में आपको सिखाया, वेंसडे नाइट।
बुधवार रात
उसके बाद मैं जंप कर रहा हूं। The Lord willing, I'll be here Wednesday night to try to answer the question the best that I can.
प्रभु चाहे तो मैं यहाँ वेडनेसडे की रात में होऊंगा ताकि सवालों का जवाब दूं जितना मैं कर सकता हूं। बढ़िया, आइए हम अपने सरों को झुकाएं एक मिनट के लिए।
Now let's bow our heads just a moment. So he now prays a prayer.
तो फिर वो अब प्रार्थना करते हैं।
Now, blessed Lord, this is your great economy.
अब मुबारक प्रभु, ये आपकी महान अर्थव्यवस्था है, ये आपकी कलीसिया है, ये प्रभु आप ही हैं जो चल रहे हैं
It's your church. It's you, Lord, that's a moving. And we want to move as the Holy Spirit of God moves us.
और हम ठीक वैसे ही चलना चाहते हैं जैसे पवित्र आत्मा खुदा का हमें अगुवाई दे।
And we pray now.
और हम ये प्रार्थना करते हैं कि आप हमें आशीष देंगे।
that you'll bless us. And as we rehearse this message
और जैसे कि हम इस संदेश को प्रचार करते हैं और इन खास गहरी चीजों में घुसते हैं,
and get down into these deep things, we pray that the Holy Spirit will reveal them to us
हमें प्रार्थना करते हैं कि पवित्र आत्मा हम पे इन बातों को प्रकट करे, ठीक वैसे ही जैसा हमें जरूरत है,
just as we have need. For we asked it His name.
क्योंकि हम उसी के नाम में मांगते हैं।
Amen.
आमीन।
Now, why this book of Hebrews I value as one of the great books.
ओ हाँ, मैं इस इब्रानियों की किताब को ऐसे मानता हूं जैसे कि सबसे उत्तम किताबों में से एक है।
A little later on, it may be that I, I've got to going overseas, which that if God permits,
हाँ, ठीक थोड़ी देर बाद, हाँ हो सकता है मुझे सम, देश बाहर जाना पड़े अगर खुदा अनुमति दे।
I will be doing pretty soon.
मैं इस काम को बहुत जल्दी करूंगा।
I've got to go to Africa according to a vision.
मुझे अफ्रीका जाना है एक दर्शन के अनुसार।
I think I'll never prosper much in my meetings until I go to Africa
मैं सोचता हूं कि मैं अपनी सभाओं में बहुत सफल नहीं हो पाऊंगा जब तक कि मैं अफ्रीका ना होके आ जाऊं और उस दर्शन को पूरा ना कर दूं।
and fulfill that vision. Now then, that'll probably sometime this coming spring.
अब यह हो सकता है कि आने वाले वसंत के समय में हो,
But between that time,
परंतु उस समय के बीच में
I like to take one more book out of the book of Hebrews.
मैं एक और किताब को लेके आना चाहता हूं इब्रानियों की किताब में से,
That is the 11th chapter of Hebrews.
आमीन, जो कि इब्रानियों का ग्यारहवां अध्याय है,
And stay about a week in that 11th chapter.
और एक हफ्ते के लिए उस ग्यारहवें अध्याय में रहना चाहता हूं
And take each one of those characteristics or characters
और उन तमाम चरित्रों को या चरित्रों को लेके
and bring out their characteristic.
और उनके चरित्रों को लेके आना चाहता हूं।
See, by faith, Noah.
देखा, विश्वास के द्वारा नूह ने, फिर नूह के जीवन को लूं my, विश्वासी से अब्राहम, फिर अब्राहम के जीवन को लूं,
Then take the life of Noah. By faith, Abraham. Then take the life of Abraham. By faith, Abel.
विश्वासी से हाबिल, और फिर हाबिल के जीवन को लूं।
Then take the life of Abel. See and bring that down.
देखिए, देखूं उसको और उसको नीचे तक लेके आऊं, आगे तक।
इब्रानियों 11 का मैं प्रचार करना चाहता हूं। कब बोल रहे हैं? जब इब्रानियों का प्रचार चल रहा है।
Amen, amen, yes, my, my.
I want to preach Hebrews 11.
मैं इब्रानियों ग्यारह पे प्रचार करना चाहता हूं।
मैंने यहां अपनी किताबें मार्क कर लिया। Done
Amen, praise Lord, Amen.
in 2020 and 2021.
पूरा हो गया 2020 और 2021 में।
Really, it has been that same Holy Spirit
वास्तविकता में ये वही पवित्र आत्मा हुए रहे हैं
which has took us through Hebrews 11.
जिन्होंने हमारी अगुवाई करी है इब्रानियों ग्यारह में।
Amen.
आमीन।
May God give us grace to understand these things.
काश खुदा हमें अनुग्रह दे कि हम इन चीजों को समझ पाए।
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
मुबारक हो खुदावंद का नाम।
And so we took it all the way from Abel till that last character.
और इसलिए हमने उसको लिया ठीक हाबिल से शुरू करके अंतिम चरित्र तक।
And while we were coming to end, we were coming to second ride and other two questions.
और जबकि हम अंत तक पहुंच रहे थे तो हम सेकंड राइड और दूसरे सवालों तक पहुंच रहे थे।
And we were seeing on Tuesdays Hebrews.
और हम मंगलवार की रोज इब्रानियों को देख रहे थे।
So Hebrews and Hebrews 11.
तो इब्रानियों और इब्रानियों ग्यारह, और यही चीज़ हम पूरी कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं अब।
And that's what we are finishing up now. Is that right?
क्या बात ठीक है?
God's name be praised.
खुदावंद का नाम जलाल पाए।
And same Wednesday night, somehow I don't, because I know there's a plan because we have a little program.
और उसी बुधवार रात,
We shifted the next Tuesday to Wednesday night.
और ठीक हमने उस अगले मंगलवार की मीटिंग को बुधवार रात को शिफ्ट किया, क्योंकि हमारी कोई प्लान है।
And I had planned in my heart that I would like to continue on with those questions and answers.
और मेरे हृदय में एक प्लान था कि मैं उन सवाल जवाबों को पूरा करना चाहूँगा, आगे बढ़ना चाहूँगा।
That's what we are going to do now.
यही चीज़ हम अब करेंगे। My hallelujah.
So may God's name be really praised. That same leading is with us.
आमीन। काश खुदावंद का नाम जलाल पाए, क्योंकि वही अगुवाई हमारे पास भी है।
Amen.
आमीन।
And could it be that we are going overseas somewhere?
और हो सकता है कि हम कहीं ओवरसीज जा रहे हो, बाहर जा रहे हो, हो सकता है
Could be. Could be. We'll see. We'll see about that thing later on.
हम उसके विषय में बाद में देखेंगे।
It's only God who makes ways.
ये केवल खुदावंद ही हैं जो रास्ते बनाते हैं।
That's right.
ये बात ठीक है।
May God's name be really praised. God is doing something. I know He's doing it. There are many things which, when it happens, only you can share it then.
बहुत सारी चीजें खुदावंद कर रहे हैं, उसके नाम का मुबारक ठहरे। जब चीजें वास्तविकता में घटती हैं तब आप तभी उनको शेयर कर सकते हैं।
These are some doctrines you can write down
ये कुछ शिक्षा है जिनको आप लिख सकते हैं और इन पे मनन कीजिएगा।
and meditate on them. Each is a very deep doctrine.
उनमें से हर एक एक बहुत ही बहुत ही गहरी शिक्षा है।
Perseverance of the saints and the security of the believer is all tied together.
संतों का धीरज और विश्वासी की सुरक्षा, ये सब कुछ इकट्ठा जुड़ी हुई है।
Supreme deity of Jesus Christ, our Lord, is one thing.
सर्वोच्च खुदायत हमारे प्रभु यीशु मसीह की एक चीज है।
Foreordination, predestination, another one.
पूर्व नियुक्तिकरण पहले से ठहरा जाना एक और है।
Hallelujah. So I'll say Lord Jesus Christ
hallelujah. मैं कहूंगा प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि वो हमारे प्रभु हैं और मसीह भी हैं।
because He is the Lord and our Christ. Amen.
आमीन।
And then the evidence of the Holy Ghost.
और फिर पवित्र आत्मा का प्रमाण।
Amen.
आमीन।
Amen. Amen. It's only the, that one who will understand the thunder, that unwritten one, the one who has got the Holy Ghost.
केवल वही है जो कि गर्जन को समझेगा, वो अलिखित जिसके पास पवित्र आत्मा है।
Because only Holy Ghost can interpret the unwritten part.
आमीन। क्योंकि केवल पवित्र आत्मा ही जो अलिखित हिस्से को अनुवाद कर सकता है।
There is a written part of you,
एक लिखित हिस्सा है आपका
and there is an unwritten part of you which is hidden.
और एक अलिखित हिस्सा है आपका जो छुपा हुआ है,
But that which was not written was in God
परंतु वो जो कि लिखा नहीं था वो खुदा में था।
and has to be brought as a revelation to you in this age.
और जरूरी है कि आपके पास एक प्रकाशन के रूप में आप इस युग में पहुंचाया जाए।
And God is bringing that to you and I now.
और खुदावंद अब इसको हमारे और आपके सामने लेके आ रहे हैं।
सोच के देखिए यार क्या हो रहा है।
आमीन।
2007 में प्रचार हो रहा है, सुनामीज आएंगी और वहीं पे न्यूज आ रही है एक 24 घंटे पहले ये ज्वालामुखी फटा और कैसे ये वेव्स फैली।
यस, यस।
This just the beginning, but I like to I like to tell you one more thing before I close the message today.
पर मैं एक और एक चीज आपको बताना चाहूंगा, इससे पहले मैं संदेश को खत्म करूं आज।
This was a volcano on an island.
ये एक ज्वालामुखी था एक टापू पे, जो कि एक बहुत ही अनजान वीराने में एक टापू है।
It's a very remote island. Listen carefully.
ध्यानपूर्वक सुनिए।
After this volcano has erupted,
इस ज्वालामुखी के फटने के बाद
it destabilizes the tectonic plates.
ये जो टेक्टोनिक प्लेटें हैं उनके अंदर उथल पुथल कर देता है,
And that is in the Pacific region.
और ये है खास उस प्रशांत महासागर के क्षेत्र में।
And you know, when the tectonic plates get destabilized in the Pacific,
और आप जानते हैं जब पैसिफिक प्रशांत महासागर वाले क्षेत्र में जो टेक्टोनिक परतें हैं जब वो डिस्टेबलाइज हो जाती हैं,
it is a background for that major earthquake,
ये एक भूमिका बन जाती है उस बड़े आने वाले भूचाल के लिए,
which we all are knowing what happens at the time.
जो कि हम जानते हैं सब कि उस समय क्या होता है।
So it's all building up, brother.
तो ये सब सब तैयार हो रहा है उसकी ओर,
And all this is building up for our glorious rapture of the bride.
और ये सब कुछ आगे बढ़ रहा है उस महिमा में रैप्चर के लिए, दुल्हन के लिए।
God really bless you.
खुदावंद आपको वास्तविकता बरकत दे।
Today's meeting was basically on some orders in the church,
आज की सभा मूल रूप से कुछ ऑर्डर के ऊपर संबंधित थी चर्च में,
which I think you must have understood.
जिसको मैं सोचता हूं आप समझ चुके होंगे।
God really bless you.
खुदावंद आपको वास्तविकता बरकत दे।
Let's pray.
आइए प्रार्थना करें।
धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह आपकी मीटिंग के लिए कि आप हमारे बीच में आए और आपने हमसे बातचीत करी। विनती और प्रार्थना है तमाम आए हुए भाइयों को बड़ी बरकत और आशीष दें, और जो बाय वे ऑफ नेट खुदावंद हमारे भाई बहन मैसेज सुनेंगे सब आपकी ओर से आशीषित हों। खुदावंद तौफीक दें कि जब हम कहीं कुछ गलत देखें तो अपना मुंह बंद ना रखें, वरन उस गुनाह को अपने बीच से दूर करने की कोशिश में लग जाएं। हे प्रभु रहम करें, हमारे तमाम भूल चूक अपराधों को क्षमा करें। आपका रहम हमारे साथ बना रहे। जो वचन का बीज बोया गया लोगों के हृदयों में सौ गुना फल लाए। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, आप जो आसमान में हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए, आपकी मर्जी आसमान में पूरी होती है, ज़मीन पर ही पूरी हो। हमारे रोज़ की रोटी आप हमें बख्श दें, और जिस तरह अपने कसूरों को माफ़ करते हैं आप भी हमारे कसूरों को माफ़ फरमाएं। हमें आजमाइश में ना पड़ने दें कि बुराई से बचाएं, कि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा आपका ही है। आमीन। सो बोलो प्रभु यीशु मसीह की जय। God really bless you.